जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार Accounting Guru में। तो आज की क्लास में हम चर्चा करेंगे अपने बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर के बारे में, जिसका नाम क्या है आपका डिमांड। जब आप डिमांड की बात करते हो तो डिमांड में क्या-क्या टॉपिक हमको पढ़ना है पहले ये आप लोग देख लीजिए। देखिए, डिमांड की जब भी, भी आप बात करोगे तो डिमांड में सबसे पहले आपको डिमांड क्या होता है, क्वांटिटी डिमांड क्या होता है, डिमांड शेड्यूल क्या होता है और डिमांड शेड्यूल के साथ साथ आपका डिमांड कर्व क्या होता है, यानी ये पॉइंट आपको क्या करना है, पढ़ना है। साथ ही साथ आपको क्या पढ़ना है, आपको डिमांड फंक्शन के बारे में पढ़ना है, या जिसे हम डिटर्मिनेशन ऑफ डिमांड भी कहते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपको नेक्स्ट टॉपिक आपका है लॉ ऑफ डिमांड या कॉजेज एंड इट एक्सेप्शन, ठीक है, तो इसके बारे में भी हमें पढ़ना है। और फिर उसके बाद आखिरी दो टॉपिक जिसे हम कहते हैं आपका movement along a demand curve and shift in the demand curve, और साथ ही साथ आपको लास्ट टॉपिक जो है आपका cross price effect and change in taste and preference. तो कहने का सीधा सीधा मतलब है ये सारे टॉपिक आपको क्या करना है बेटा, पढ़ना है। क्लियर हो गया? तो देखो, अब सबसे पहले आप लोग हेडिंग लिख लीजिए डिमांड, कि डिमांड होता क्या है। तो देखो, जब भी, भी हम डिमांड की बात करते हैं, जब भी, भी हम किसकी बात करते हैं, डिमांड की बात करते हैं, तो डिमांड तीन चीज़ों से मिलकर बना है। कितने चीज़ों से मिलकर बना है? तीन चीज़ों से मिलकर बना है। पहला है आपका डिज़ायर टू बाय। पहला क्या है आपका? डिज़ायर टू बाय। और डिज़ायर टू बाय के बाद फिर आपका आता है कैपेसिटी, कैपेसिटी, एक मिनट, हम्म, फिर दूसरा है आपका क्या कि capacity of money, capacity of money, और लास्ट है आपका विलिंगनेस। ये तीनों पॉइंट लिखिए, फिर हम आपको समझाते हैं। विलिंगनेस टू स्पेंड मनी, ठीक है, विलिंगनेस टू स्पेंड मनी। ध्यान दीजिएगा भैया, जब भी भी आप डिमांड की बात करते हो तो डिमांड का मतलब क्या होता है, डिजायर टू बाय। यानी अगर हम एक एग्जांपल से चलें, जैसे सपोज करिए कि आप एक मॉल में गए, ठीक है, मॉल में आप गए, आपको एक मोबाइल पसंद आ गया, ठीक है, आपके आपको क्या पसंद आ गया, मोबाइल। यानी जैसे ही मोबाइल आपको पसंद आया, यानी आपकी इच्छा जागृत हो गई उस मोबाइल को लेने के लिए कि नहीं।
अगर इच्छा है तभी आप आगे के दो एलिमेंट को देखेंगे, और मान लीजिए अगर आपके पास इच्छा नहीं है तो फिर आगे के दो एलिमेंट कोई मतलब नहीं है। तो जैसे ही आपने सोचा कि हाँ सर, अ, मोबाइल लेना है, तो लेना है ये विचार आपके मन में आया, तो लेने के बाद आप सबसे पहले क्या चेक करोगे बेटा? अपनी पॉकेट चेक करोगे कि नहीं चेक करोगे? यानी आप अपनी कैपेसिटी चेक करोगे कि नहीं चेक करोगे? पता चला मोबाइल आपका दस हज़ार का है, आपके जेब में पंद्रह हज़ार पड़े हैं, तो इसका मतलब आपकी कैपेसिटी ज़्यादा है, आप मोबाइल ले लेंगे। लेकिन इसी के जस्ट अपोजिट दस हज़ार का मोबाइल और जेब में सिर्फ एक हज़ार है, तो भैया डिज़ायर से कोई मतलब फिर नहीं है, चाहे जितनी आपकी डिज़ायर हो आप उसको डिमांड नहीं कर पाएंगे। तो इसका मतलब है कि डिज़ायर, डिज़ायर के साथ आपको क्या चेक करना है, कैपेसिटी। और कैपेसिटी के बाद जब आपने चेक किया कि हाँ सर कैपेसिटी है अपनी, तो इसका मतलब आखिरी स्टेप आप उठाएंगे, यानी आप पैसे को क्या करेंगे, देने के लिए तैयार हो जाएंगे। यानी आप अपने पैसे को क्या करेंगे, देने के लिए तैयार हो जाएंगे। यही तीन चीज़ तो आप करते हैं जब भी, भी आप कोई सामान खरीदते हैं, यही तीन चीज़ करते हैं, चौथी चीज़ कोई नहीं करते हैं। मतलब डिज़ायर टू बाय यानी खरीदने की इच्छा, कैपेसिटी ऑफ मनी यानी चेक योर पॉकेट कि sir I have the purchasing power, मेरे पास परचेजिंग पावर है, और फिर लास्ट क्या है कि सर अब हम इसको खरीदने के लिए पूरी तरीके से क्या है, तैयार हैं। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। तो किसी ने पूछा कि व्हाट इज द डिमांड, तो demand it's mean desire to buy, capacity of money and willing to spend the money. Point clear हो गया बेटा, कोई समस्या तो नहीं। चलिए फिर अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। और आप ये नोट हो गया है सबका ना, ठीक है। चलो फिर नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका क्वांटिटी डिमांडेड। तो देखिए जब क्वांटिटी डिमांडेड की आप बात करते हैं, जब आप किसकी बात करते हैं, क्वांटिटी डिमांड की बात करते हैं, तो क्वांटिटी डिमांड का मतलब क्या होता है बेटा कि एक पर्टिकुलर प्राइस में आप कितना क्वांटिटी बाय कर रहे हैं या कितना क्वांटिटी आप डिमांड कर रहे हैं। एक पर्टिकुलर प्राइस में आप कितना क्वांटिटी क्या कर रहे हैं, बाय कर रहे हैं, या कितना पर्टिकुलर क्वांटिटी आप क्या कर रहे हैं, डिमांड कर रहे हैं। मतलब क्या है इसका, जैसे लो, जैसे आप मान लीजिए एक प्रोडक्ट है जिसका प्राइस है आपका सौ रुपया, एक प्रोडक्ट है जिसका प्राइस क्या है, सौ रुपया है, तो आपने इसकी क्वांटिटी डिमांड की कितना बेटा, चार रुपया। इसको आपने मा-, कितना डिमांड किया, चार क्वांटिटी आपने डिमांड कर लिया। अब जैसे ही आपका प्राइस मान लीजिए बढ़ता है, आपकी जो क्वांटिटी डिमांड है वो बढ़ेगी कि घटेगी?
वो बढ़ेगी कि घटेगी? ऑब्वियसली क्या हो जाएगी सर, घट जाएगी। यानी अब आपकी जो क्वांटिटी डिमांड है वो क्या हो जाएगी, घट जाएगी। यानी कहने का मतलब है कि एक पर्टिकुलर प्राइस में, ध्यान से सुनिएगा, एक पर्टिकुलर प्राइस में आप कितना क्वांटिटी डिमांड कर रहे हैं, आप कितना क्वांटिटी डिमांड कर रहे हैं, वही आपका क्या कहलाएगा, क्वांटिटी डिमांड कहलाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। और एक चीज आप हमेशा याद रख लीजिएगा कि जो प्राइस और क्वांटिटी का है संबंध है वो पूरी तरीके से इनवर्स है। मतलब अगर प्राइस बढ़ेगी, ध्यान से सुनिएगा, अगर प्राइस बढ़ेगी तो आपकी जो डिमांड क्वांटिटी है, आपकी जो क्या है बेटा, डिमांड क्वांटिटी है, वो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, घट जाएगी। यानी there is the inverse relation between the price and the demand quantity. Clear हो गया बेटा। ठीक उसी प्रकार कि सर अगर मान लो प्राइस घट गई तो, तो हमारी बेटा डिमांड क्वांटिटी भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। एक एग्जाम्पल आपको देते हैं बेटा, आपको याद होगा जब टमाटर का प्राइस बढ़ गया था तो पहले हम अपने घर में एक एक किलो दो दो किलो टमाटर खरीदते थे। कुछ लोग तो पाँच पाँच किलो खरीद लेते थे, कहते थे चलो चटनी बनाएंगे, है। और जैसे ही दो सौ रुपया हुआ, अरे यार चटनी वटनी बादे में, पहले पहले ढाई सौ ग्राम खरीद लो, है। तो इसका मतलब कि जैसे प्राइस बढ़ा क्वांटिटी डिमांड ऑटोमेटिक क्या हो गया बेटा, कम हो गया। सही कह रहे हैं गलत कह रहे हैं? सही कह रहे हैं ना? तो लिखिए जरा, it's refer, it's refer to a specific quantity, it's refer to the specific quantity to be purchase, to be purchased against a specific, specific price of a commodity, price of a commodity. बताओ बेटा जी, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कोई दिक्कत तो नहीं? जल्दी से इसको नोट करें और फिर उसके बाद हम अपने अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं। हमारा अगला टॉपिक क्या है? तो क्वांटिटी डिमांड, जो बच्चे लेट आए हैं ध्यान से सुन लीजिए। क्वांटिटी डिमांड का मतलब क्या होता है कि एक पर्टिकुलर प्राइस पे आप कितना क्वांटिटी क्या कर रहे हैं, डिमांड कर रहे हैं। इसी प्रोसेस को, इसी स्टेप को हम लोग क्या कहते हैं, क्वांटिटी डिमांड कहते हैं। पॉइंट क्लियर हो गया? चलिए फिर आगे बात करते हैं बेटा, डिमांड शेड्यूल की बात करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका डिमांड शेड्यूल। तो देखो, जब आप डिमांड शेड्यूल की बात करोगे तो शेड्यूल का मतलब होता है बेटा टेबल। ध्यान से सुनिएगा, डिमांड शेड्यूल, और शेड्यूल का मतलब क्या होता है आपका? टेबल, ठीक है, टेबल यानी जो आप क्वांटिटी और प्राइस के बीच में रिलेशन एक्सप्रेस करेंगे। जो मैंने क्या बोला, जो आप प्राइस और जो आप क्वांटिटी डिमांड के बीच में रिलेशन एक्सप्रेस करेंगे विथ द टेबल, वो आपका क्या कहलाएगा? डिमांड शेड्यूल कहलाएगा। वो आपका क्या कहलाएगा बाबू? डिमांड शेड्यूल। यानी express the relation between the price and quantity in the table form is called the demand schedule. Clear हो गया बेटा? लिख जरूर लीजिएगा, चलिए लिखा ही देते हैं। लिखिए, it is a, it is a table, it is a table show the inverse. अच्छा एक बात बताइए, डिमांड और, अ, अ, क्या कहते हैं प्राइस में क्या रिलेशन है? पॉजिटिव रिलेशन है या इनवर्स रिलेशन है या निगेटिव है? बिल्कुल सही, क्या है? इनवर्स है। इनवर्स का मतलब अपोजिट होता है, मतलब एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा, दूसरा घटेगा तो पहला बढ़ेगा, ठीक है, good. Inverse relationship, inverse relationship, inverse relationship between price of a commodity, price of a commodity and its quantity demanded. किसी ने पूछा क्वांटिटी डिमांडेड क्या होता है, तो बता लेंगे सभी ना। अभी अभी बताया कि पर्टिकुलर प्राइस पे कितना हम पर्टिकुलर क्वांटिटी डिमांड कर रहे हैं। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा? चलिए तो एक टेबल फॉर्म देख लिया जाए। तो देखो, जब आप टेबल फॉर्म की बात करते हो बेटा, तो टेबल फॉर्म को समझने से पहले आपको ये जानना आवश्यक है कि डिमांड शेड्यूल को हम दो भागों में क्लासीफाई करते हैं। डिमांड शेड्यूल को हम लोग कितने भागों में क्लासीफाई करते हैं बेटा? दो भागों में क्लासीफाई करते हैं, जिसे हम स्टार दे के लिखिएगा टाइप ऑफ, अगली हेडिंग है type of demand schedule, type of demand schedule, ठीक है। तो टाइप ऑफ डिमांड शेड्यूल यानी पहला है बेटा आपका individual demand schedule, individual demand schedule, और दूसरा है बेटा आपका market demand schedule, market demand schedule. ध्यान से सुनिएगा भैया, भाई सीधी सी बात है, प्राइस का जो इफेक्ट है वो एक व्यक्ति के साथ साथ पूरे मार्केट पे भी क्या करता है, अपना असर छोड़ता है। सही है कि गलत है? सही है। जैसे अभी सर्दियों का मौसम चल रहा है तो इस समय जो, अ, हरी सब्जियां हैं इनका जो प्राइस है वो आपका क्या है, कम हुआ पड़ा है। सही है। तो अगर कम हुआ पड़ा है तो इसका मतलब है कि उसकी डिमांड भी क्या हुई है, ज़्यादा हुई पड़ी है। गली गली में आप देखोगे मटर के पूरे वो मिलते रहते हैं, है ना, हरी सब्जी के पूरा मिलता रहता है। तो इसका मतलब ये है कि इंडिविजुअल भी इफेक्ट करेगा और ओवरऑल आपका मार्केट भी इफेक्ट करेगा। तो जब आप मार्केट की बात करते हो तो मार्केट का मतलब होता है study of all the individual या study of all the consumer. Point clear हो गया। तो अगर किसी ने सवाल पूछा कि डिमांड शेड्यूल कितने तरीके का होता है तो आप सीधा आंसर क्या देंगे, सर दो तरीके का होता है। एक होता है हमारा इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल और दूसरा क्या होता है बाबू आपका मार्केट डिमांड शेड्यूल। ठीक है, अब सबसे पहले हम बात करते हैं आपके इंडिविजुअल मार्क-, अ, इंडिविजुअल, अ, डिमांड शेड्यूल की बात करते हैं। तो सबसे पहले देखिए दो, अ, आप लोग ऐसे ही बना लीजिएगा, एक तरफ लिखिएगा डिमांड इंडिविजुअल और दूसरी तरफ लिखिएगा आप लोग मार्केट। ठीक है, तो एक तरफ आपको क्या लिखना है, इंडिविजुअल, इसका थोड़ा सा डिफरेंशिएशन भी करेंगे हम, और ये हो गया आपका क्या, मार्केट। देखिए इंडिविजुअल मतलब क्या होता है, लिखेंगे it is a, it is a table which show, which is show the inverse relation, inverse relationship between price of a commodity, price of a commodity and its quantity demanded, quantity demanded for an individual, for an individual consumer. ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, कहता है कि इट इज अ टेबल। मैंने शेड्यूल के बारे में क्या बताया था कि शेड्यूल का मतलब क्या होता है बेटा, टेबल। तो शुरुआत भी किससे होगी आपके, टेबल से तो होगी। तो क्या लिखा है कि it is the schedule, it is the sorry it is the table that show the, वही बातें क्या, inverse relationship between the price of commodity and quantity demanded for the individual consumer. तो ये हो गया आपका इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल। और किसी ने पूछा कि सर मार्केट हो तो, मार्केट हो तो ये सारी लाइन सेम रहेगी, सारी लाइन सेम रहेगी, बट जहां पे आपने इंडिविजुअल लिखा है वहां पे आप लिखेंगे क्या, मार्केट डिमांड, या आप लिखेंगे डिमांड ऑफ, लिख, लिख लीजिएगा, demanded of, demanded for all the consumer, demanded for all the consumer. मतलब यहां पर इंडिविजुअल में आप एक व्यक्ति की बात कर रहे हैं और मार्केट में आप क्या करेंगे बेटा, ओवरऑल पूरे मार्केट की आप बात करेंगे, यानी demanded for all the consumer की बात करेंगे। बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? बात क्लियर हो गई। एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे मान लीजिए यहां पर हम एक कंज्यूमर को लेकर चल रहे हैं जिसका नाम है ए। एक कंज्यूमर को लेकर चल रहे हैं जिसका नाम क्या है आपका, ए। तो अब देखिए प्राइस की वजह से उसकी डिमांड में क्या प्रभाव पड़ेगा। देखो जब प्राइस एक रुपया था तो उस वो डिमांड करता था कितना, चार। जब प्राइस आपका दो रुपया हो गया तो उसने अपनी डिमांड कर दी क्या, तीन। जब प्राइस आपका तीन रुपया हो गया तो उसने डिमांड कर दी क्या, दो। जब प्राइस उसका चार रुपया हो गया क्वांटिटी उसका प्रोडक्ट का, तो उसने डिमांड कर दी कितना, एक। समझ में आ गया? यानी सीधी सी बात है, जैसे जैसे आपका प्राइस क्या होता जा रहा है बेटा, बढ़ता जा रहा है, क्वांटिटी डिमांड ऑटोमेटिक क्या होती जा रही है, घटती जा रही है। अगर आप ऊपर से चलेंगे तो, और अगर आप नीचे से चलेंगे तो जैसे जैसे प्राइस घटता जा रहा है उसका क्वांटिटी डिमांड भी क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? तो ये हो गया आपका इंडिविजुअल डिमांड।
लेकिन सर अगर मार्केट डिमांड की बात करें तो मार्केट में क्या सिर्फ एक ही कंज्यूमर रहता है? आंसर है नहीं सर, वहां तो कई सारे कंज्यूमर रहते हैं। लेकिन अब हम एग्जाम्पल से समझने के लिए हम आपको सिर्फ दो कंज्यूमर लेकर चलेंगे कि सर मान लीजिए दो कंज्यूमर हैं पूरी मार्केट में, जिसका नाम क्या है ए और बी। ठीक है, जिसका नाम क्या है ए और B. Sir C D E F G H I ले सकते हैं, आपकी इच्छा है, आप ले सकते हैं, लेकिन सिर्फ हम समझाने के लिए आपको क्या मान के चल रहे हैं कि भैया पूरी मार्केट में कितने हैं, दो ये लोग हैं, नाम क्या है ए और बी। तो देखिए प्राइस, आइए देखते हैं प्राइस, फिर उसके बाद quantity demand of A, quantity demand of B, ठीक है, quantity demand of A, quantity demand of B, और फिर उसके बाद मार्केट डिमांड, मार्केट डिमांडेड। अच्छा मार्केट डिमांडेड कैसे आएगी, किसी को कोई आइडिया है? मैं बताऊं, मार्केट डिमांड का मतलब होगा जोड़ लीजिए सारे कस्टमर की डिमांड को, सारे कस्टमर की डिमांड को क्या कर लीजिए बेटा, जोड़ लीजिए। बात समझ में आ गई बेटा? चलिए तो अब देखिए प्राइस देखेंगे, प्राइस जब एक रुपया था तो ये डिमांड करता था चार और ये डिमांड करता था आपका पांच। जरा बताइए इस स्टेज पे मार्केट डिमांड कितनी होगी? इस स्टेज पे मार्केट डिमांड कितनी होगी? नौ, मतलब चार प्लस पांच, आपका मार्केट डिमांड क्या आ गया बेटा, आपका नौ आ गया। समझ में आ गया बेटा? फिर उसके बाद मान लीजिए प्राइस बढ़ गया आपका, तो क्वांटिटी डिमांड ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, घट जाएगी। ये तीन हो गया और ये चार हो गया, तो मार्केट डिमांड क्या होगा, सात। मान लीजिए प्राइस फिर आपकी क्या हो गई, बढ़ गई, तो क्वांटिटी डिमांड फिर से क्या हो जाएगी, घट जाएगी। तो यहाँ पे क्वांटिटी डिमांड क्या हो गई, फिर से घट गई, यानी आंसर कितना आ गया, पांच। बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो this is the demand schedule individual as well as market. Clear हो गया बेटा? कोई समस्या तो नहीं? पक्का? चलो फिर आगे बढ़ते हैं। नोट डाउन हो गया है सबका? नोट करेंगे जल्दी से। चलिए अब अगला हेडिंग सभी लोग लिखेंगे, डिमांड कर्व। डिमांड कर्व, देखिए जब आप कर्व की बात करते हैं तो कर्व का मतलब क्या होता है बेटा, डायग्राम। किसी ने पूछा भैया कर्व का मतलब क्या होता है, डायग्राम। डायग्राम मतलब ग्राफ बनाना, डायग्राम मतलब क्या आपका, ग्राफ बनाना। ठीक है बेटा। तो अब आप जो रिलेशन एक्सप्रेस कर रहे थे, किसका रिलेशन, डिमांड और प्राइस और क्वांटिटी का, अब उसको आपको क्या बनाना पड़ेगा, ग्राफ के माध्यम से बनाना पड़ेगा। इसके माध्यम से बनाना पड़ेगा बेटा, ग्राफ के माध्यम से बनाना पड़ेगा।
नहीं रिकॉर्डेड है, ध्यान देंगे। तो अब आप जरा ध्यान से देखिए, जब आप शेड्यूल पढ़ रहे थे, जब आप क्या पढ़ रहे थे बेटा, शेड्यूल पढ़ रहे थे, तो आप यहां पे कह रहे थे कि it is the table that show the inverse relation, that show the inverse relation. और जब आप यहां पे कर्व पढ़ेंगे तो it is the graphical representation, बाकी सब वही, बाकी सब वही। वहां पे क्या कर दिए आप, टेबल लिख दिए, यहां पे आप क्या लिख देंगे, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन लिख देंगे। लिखिए जरा मेरे साथ, it is a, it is graphic, it is, ये बेटा एच है, ठीक है, नहीं तो आप लोग भी P H I C, graphic representation, graphic representation of demand, demand schedule that show inverse, that show inverse relationship, that show inverse relationship between price of a commodity, price of a commodity and its quantity demanded। बताइए, खाली एक ही लाइन का तो बेटा फर्क दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है आपको? वहां पे आप टेबल लिखते थे और यहां पे आप क्या लिख रहे हैं, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन लिख रहे हैं ऑफ डिमांड शेड्यूल, बस यही लिख रहे हैं आप, बाकी तो सारा सेम है ना। समझ में आ गया? तो अब देखो जरा ध्यान से, क्वेश्चन कई बार ये भी पूछता है कि जरा बताइए ये डिमांड कर्व कितने तरीके का होता है। अच्छा एक बात बताओ, डिमांड शेड्यूल कितने तरीके का होता है? दो तरीके से। तो कर्व भी कितने तरीके का होगा? दो होगा। अच्छा नाम याद आ गया सबको ना? सब, सबसे पहले कौन सा होगा आपका? इंडिविजुअल, और दूसरा क्या होगा बेटा आपका? मार्केट। वेरी गुड, लिखेंगे जरा market, individual demand curve, individual demand curve, और दूसरा क्या है आपका? मार्केट। मतलब अगला हेडिंग डाल दीजिएगा टाइप ऑफ डिमांड कर्व, ठीक है। वैसे यहाँ पे ऊपर लिखा भी है, ठीक है।
तो, अ, इंडिविजुअल डिमांड कर्व और मार्केट डिमांड कर्व, ठीक है बेटा, क्लियर हो गया, समझ में आ गया पक्का। चलो फिर अगला हेडिंग सभी लोग डालेंगे, इंडिविजुअल डिमांड कर्व, इसको भी देख लेते हैं, इंडिविजुअल डिमांड कर्व। तो देखो जब आप इंडिविजुअल डिमांड कर्व की बात करेंगे तो इंडिविजुअल डिमांड कर्व क्या बताएगा आपको? यही तो बताएगा ना, graphical representation of one consumer demand ही तो बताएगा, graphical representation of one demand, uh, one consumer के बारे में ही तो बताएगा। लिखिए ज़रा सभी लोग, इट इज़ अ हेडिंग डाल दीजिएगा, क्या हेडिंग रहेगा आपका? हाँ, इंडिविजुअल, इंडिविजुअल डिमांड कर्व लिखेंगे। It is a graphical, it is a graphic representation, graphic representation of a demand, of a demand schedule, of a demand schedule that show inverse relation, that show inverse relation between, inverse relationship between price of commodity, price of commodity and its quantity demanded, and its quantity demanded. अच्छा एक शब्द और लिखना है, बताओ क्या लिखना है? क्वांटिटी डिमांडेड, आगे ऑफ इंडिविजुअल कंज्यूमर, क्या लिखना है? इंडिविजुअल कंज्यूमर, है ना। और अगर यही मार्केट होता तो all consumer of a market, है ना, बाकी सब सेम रहेगा, ठीक ना। डिम-, अ, क्वांटिटी डिमांडेड फॉर, हाँ, ऑफ इंडिविजुअल कंज्यूमर, बताओ बेटा समझ में आ गया ना? और अगर मार्केट रहेगा तो क्या लिखेंगे, for all the consumer. Clear हो गया ना? चलिए फिर अब एक काम करते हैं, अब ग्राफ ग्राफ खेलते हैं। तो ग्राफ ग्राफ खेलने के लिए तैयार है? नहीं नहीं, मार्केट वाला भी लिखाएंगे, रुक जाओ, पहले इंडिविजुअल वाला ग्राफ देखेंगे, वो तो याद रखने के लिए आपको मैंने बता दिया, ठीक है। तो अभी देखो आ, क्या कहते हैं, ग्राफ ग्राफ खेलते हैं। तैयार तैयार है सभी लोग? चलो देखो, देखो जब ग्राफ ग्राफ खेलना है ना, तो ग्राफ को खेलने के लिए सबसे पहले इस टेबल को पकड़ना पड़ेगा, क्योंकि विदाउट टेबल आप ग्राफ डिजाइन नहीं कर पाएंगे। तो टेबल हमारी क्या थी बेटा, हमारा प्राइस क्या था, एक दो तीन चार, क्वांटिटी क्या थी, चार तीन दो एक, ठीक है। तो अब आइए हम लोग क्या करते हैं, ग्राफ बनाते हैं। तो देखो ग्राफ बनाने के लिए आपको क्या करना है, टेबल वही है, ठीक ना। तो ये हो गया हमारा क्या, y, ये हो गया हमारा जीरो, ये हो गया हमारा क्या, x। x यानी आपका क्वांटिटी और y यानी आपका क्या, प्राइस, ठीक है बेटा। चलिए आगे देखते हैं। फिर उसके बाद प्राइस एक दो तीन और ये हो गया आपका चार। फिर उसके बाद क्वांटिटी एक दो तीन चार और इधर बढ़ा देते हैं पाँच। क्लियर हो गया बेटा। अब देखिए पहला हमारा क्या शेड्यूल था कि जब हमारा प्राइस चार होगा तो हम क्वांटिटी डिमांड करेंगे कितना, एक ना। जब हमारा प्राइस क्या होगा, चार, है ना भैया। कलर हम थोड़ा सा चेंज कर दें। हम्म, हमारा प्राइस होगा चार तो हम क्वांटिटी डिमांड करेंगे कितना, एक, यही होगा ना बेटा। फिर क्या था कि प्राइस हमारा जब क्या होगा, तीन होगा, हम क्वांटिटी डिमांड करेंगे क्या, दो, यानी प्राइस हमारा तीन तो क्वांटिटी हमारा क्या हो गया, बढ़ गया। हमारा क्वांटिटी क्या हो गया, बढ़ गया, ठीक है बेटा। फिर उसके बाद मान लो सर हमारा प्राइस और घट गया तो हमने क्वांटिटी क्या कर दी, और बढ़ा दी, है ना। तो प्राइस हमने दो रखा तो क्वांटिटी हमारी तुरंत क्या हो गई, तीन हो गई। फिर हमने प्राइस एक हो गया तो हमारी क्वांटिटी भी क्या हो गई, आपकी डिमांड चार हो गया। ये देखो लो बन गया हमारा, बन गया कि नहीं बन गया। तो अब ये आपको आखिरी में क्या करना है, मिला दीजिए इसको। देखो मेरी लाइन अगर सही नहीं बनी तो कृपया करके आप अपने आ, उससे बना लीजिएगा, हाँ स्केल से बनाइएगा, क्योंकि हाँ थोड़ा सा इधर उधर हो जाएगा मेरा, तो ये मत सोचना कि सर गलत बन गया है, ना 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 ना, अरे चलो बन गया, लो बन गया। ये हो गई हमारा डीडी। डीडी मतलब डिमांड कर्व, डीडी मतलब क्या आपका डिमांड कर्व, कहीं स्टार दे के लिख लीजिएगा। डीडी मतलब क्या होता है बेटा, डिमांड कर्व। अच्छा एक बात बताओ, ये जो आपका डीडी है ये क्या कर रहा है बेटा, डाउन वे स्लोपिंग पे जा रहा है कि नहीं जा रहा है, डाउनवर्ड स्लोपिंग पे जा रहा है कि नहीं जा रहा है? और डाउनवर्ड स्लोपिंग का मतलब क्या होता है, इनवर्स रिलेशन होता है कि नहीं होता है? अगर आप देखोगे तो आपका ये क्या हो रहा है, घटता जा रहा है कि नहीं घटता जा रहा है? या आप ये देखिए, इधर से देखिए, ये बढ़ता गया और आपका प्राइस यहाँ पे क्या होता गया, घटता गया। यही तो हो रहा है, है ना। तो आपका जो डीडी है वो डीडी आपका क्या है बेटा, इनवर्स रिलेशन यानी डाउनवर्ड स्लोपिंग है। ऐसे आप लिख लीजिएगा, डाउनवर्ड स्लोपिंग। एक नंबर का सवाल आएगा कि what is the downward sloping means, आप क्या लिखेंगे बेटा? अगर एक नंबर का सवाल आ गया कि डाउनवर्ड स्लोपिंग से आप क्या समझते हैं, क्या लिखेंगे? Inverse relationship between the price and quantity demand. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है, लिख लीजिएगा यहाँ पे, स्टार दे के लिख लीजिएगा डाउनवर्ड स्लोपिंग मींस, स्टार दे के बेटा लिख लीजिए पहले, फिर डायग्राम बनाइए। बोले downward sloping means inverse relationship between price and quantity demand. Inverse relationship between price and quantity demand. बेटा हो गया सबका, चलें आगे। तबीयत धीरे धीरे ठीक हो रही है लेकिन अभी भी नहीं ठीक है। चलें, बन गया सबका। अब बारी किसकी है बेटा? मार्केट डिमांड कर्व की। अब बारी किसकी? मार्केट डिमांड कर्व की। तो देखो, जब आप मार्केट डिमांड कर्व की बात करते हो, Market demand schedule for all the consumer ना। मार्केट डिमांड शेड्यूल के लिए क्या याद रखना पड़ेगा? फॉर ऑल द कंज्यूमर। लिख लो बेटा, लिखना है कि लिख लेंगे कि लिखा दूं? हाँ जी लिख लेंगे ना, अकले नहीं बता रही, लिख लेंगे पक्का ना, मेरी कसम। सर इससे अच्छा लिखाई दो। अच्छा ठीक है, लिख लोगे ना? हाँ ठीक है, लिखना। चलो अब यहाँ पे देखो, हमने शेड्यूल में रखा था, मार्केट वाले में जब देखा था बेटा, तो हमने ये वाला डिमांड उठाया था ना, ये वाला पढ़ा था, जिसमें हमने देखा था कि प्राइस एक दो तीन और इसका जो है क्या है, चार तीन दो पाँच चार और ये आपका क्या तीन। तो अब आपको ध्यान से देखना बेटा, अब आपको तीन तीन कर्व बनाने पड़ेंगे। क्या बात कर रहे हो सर, तीन तीन कर्व? अरे हाँ, ए का, बी का और मार्केट का। ए का, बी का और किसका? मार्केट का। ठीक है, तो ये मैंने पहले बना दिया ए का, ये मैंने ए का बना दिया, फिर मैंने इसका बना दिया, बी का बना दिया, और फिर मैंने किसका बना दिया बेटा, नहीं सी का नहीं, मार्केट का, यानी ए प्लस बी का। ठीक है, तो यहाँ पे प्राइस में क्या उतार चढ़ाव था एक बार जरा फिर से देखो। कहता है प्राइस एक दो तीन, प्राइस एक एक दो तीन और क्वांटिटी डिमांड था आपका चार तीन दो, चार तीन दो, प्राइस हो गई एक, तो ये हो गया चार, थोड़ा और बढ़ा लेते हैं ना, ये हो गया हमारा क्या ज़ीरो, ये क्या हो जाएगा आपका बेटा एक्स, ये क्या हो जाएगा आपका वाई, वाई मतलब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे प्राइस, यहाँ पे क्या लिखेंगे बेटा क्वांटिटी, है ना बाबू। चलो चलो पहले इसका बनाओ। प्राइस जब आपका क्या था, एक था, पहले वो लाइन कर लीजिए, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया। ठीक है, तो जब आपका प्राइस एक था तो आपने डिमांड कितना किया था, चार। आपने डिमांड कितना किया था, चार। जब आपका प्राइस दो हो गया यानी बढ़ गया ना, तो आपका क्वांटिटी डिमांड बढ़ेगा कि घटेगा?
घट गया सर, क्या हो गया, घट गया। फिर जब आपका प्राइस और बड़ा हुआ तो आपका क्वांटिटी डिमांड फिर से क्या हो गया, घट गया। फिर जब आपका प्राइस और बड़ा हो गया तो फिर आपका क्वांटिटी डिमांड और क्या हो गया आपका, घट गया कि नहीं घट गया, और क्या हो गया आपका, घट गया। क्लियर हो गया। यानी अगर आप ध्यान से देखो, हमने क्यू से शुरुआत की थी, हमने शुरुआत किससे की थी आपकी, क्यू से शुरुआत की थी। क्यू यानी एक और चार, एक क्वांटिटी मिटा रहा हूँ एक मिनट के लिए। हमने क्यू से शुरुआत की थी, फिर हम किस पे पहुंच गए, क्यू वन पे, फिर हम किस पे पहुंच गए, क्यू टू पे, और फिर हम किस पे पहुंच गए, क्यू थ्री पे पहुंच गए। अब आप कहोगे सर समझ नहीं आया, इसलिए नहीं आया कि ज़रा देखिए, जब आपका प्राइस एक था तो आपका क्वांटिटी क्या था, चार था, आप इसको मान लीजिए क्यू। फिर जब आपका प्राइस दो था तो आपका क्वांटिटी डिमांड कितना हो गया, तीन, यानी इसको मान लीजिए क्या, क्यू वन। फिर तीन पे क्या हो गया, दो, ये क्या हो गया, क्यू टू, एक पे चार, यानी ये क्या हो गया आपका, क्यू थ्री। अब समझ में आ गया बेटा, अब समझ में आ गया। चलिए अब इसमें भी क्या आएगा, डाउनवर्ड स्लोपिंग ही आएगी ना, डाउनवर्ड स्लोपिंग लीजिए, डाउनवर्ड स्लोपिंग भी हमारी बनकर क्या हो गई, तैयार। डाउनवर्ड स्लोपिंग भी हमारी बनकर तैयार, ठीक। उसी तरीके से अगर आप बी का देखेंगे तो बी की कहानी में क्या था बेटा, बी में आपका क्या था, एक दो तीन और पाँच चार तीन दो था, ठीक है। बी की कहानी में एक, एक दो तीन चार, और यहाँ पे क्वांटिटी क्या थी, पाँच चार तीन दो, ठीक है। ये हो गया हमारा जीरो, ये हो गया हमारा एक्स, ये हमारा हो गया क्या, वाई। ये क्या डिनोट करता है, प्राइस। ये क्या डिनोट, डिनोट करता है आपका, प्राइस, और ये क्या डिनोट करता है आपका, क्वांटिटी, ठीक है। इसमें भी बेटा आपका डाउनवर्ड स्लोपिंग ही होगा ना। मैं डायरेक्ट बना दूं, मैं डायरेक्ट बना दे रहा हूं, हाँ? आप अपना करके देखिएगा, यही सेम लाइन आएगी आपकी। और मार्केट की, मार्केट को भी अगर आप उठाओगे तो मार्केट में क्या था आपका, एक दो तीन चार, और इसका क्वांटिटी क्या था आपका, मेरे ख्याल से पहले में क्या था नौ, दूसरे वाले में क्या था आपका सेवन, और फिर क्या था आपका फाइव, और फिर क्या था आपका थ्री। तो इसका भी जो स्लोपिंग आएगा वो यही तो आएगा, इसका जो स्लोपिंग आएगा वो भी तो डाउनवर्ड ही होगा कि नहीं होगा बेटा। बना लीजिए ज़रा सभी लोग। ये हो गया हमारा प्राइस, ये हो गया ज़ीरो, ये हो गया हमारा एक्स, एक्स मतलब आपका क्वांटिटी।
ये भी क्या हो गया, क्वांटिटी प्राइस। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो किसी ने पूछा कि भैया डिमांड, मार्केट डिमांड कर्व अगर आपसे पूछा जाए तो आप उसके बारे में लिख लेंगे, क्या उसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी हो जाएगा, क्या उसका शेड्यूल में भी कन्वर्ट कर लेंगे आप उसे? शेड्यूल में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, दो एग्जाम्पल एग्जाम्पल ले लीजिएगा, ए कंज्यूमर और बी कंज्यूमर, और दोनों को जोड़ देंगे तो आपका क्या आ जाएगा, टोटल डिमांड कर्व आ जाएगा। बताइए बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? नोट डाउन करेंगे बहुत जल्दी से, हाँ जल्दी जल्दी चलाइए भाई कॉपी के, चले आगे बेटा, हाँ, जल्दी बनाइए। चलो तो ये तो हो गया आपका मार्केट डिमांड कर्व, कोई दिक्कत तो नहीं इसमें। तो इसमें भी आप चाहे इंडिविजुअल लेकर चलोगे या चाहे आप मार्केट लेकर चलोगे, स्लोपिंग आपकी क्या रहेगी बेटा, डाउन रहेगी। और स्लोपिंग डाउन रहने का मतलब ही है आपका क्या, लॉ ऑफ डिमांड। अभी उसके बारे में भी चर्चा करेंगे कि लॉ ऑफ डिमांड होता क्या है। क्लियर हो गया बेटा जी? चले आगे हम लोग, ठीक है चलो फिर अब अगला हेडिंग सभी लोग लिखेंगे आपका डिमांड फंक्शन। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है डिमांड फंक्शन, या जिसे हम डिटर्मिनेशन ऑफ डिमांड कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं आपका, डिटर्मिनेशन ऑफ डिमांड कहते हैं। मेरी बात सुनिए बेटा, डिमांड फंक्शन का मतलब क्या होता है सर? वो कारण जिसकी वजह से डिमांड इफेक्ट कर जाए, वो कारण जिसकी वजह से आपका क्या हो जाए, डिमांड इफेक्ट कर जाए। यानी ये आप ये भी कह सकते हो कि वो कौन-कौन से कारण हैं जिसकी वजह से आपका डिमांड क्या हो रहा है, इफेक्ट हो रहा है। क्लियर हो रहा है बेटा? तो आप चाहो तो स्टार दे के एक क्वेश्चन भी लिख सकते हो, causes of demand effect, causes of demand effect. और हिंदी में याद रखने के लिए लिख लीजिए वो क्या कारण है जिसकी वजह से डिमांड परिवर्तित होती है। स्टार देके क्वेश्चन इंग्लिश में लिख लीजिए, क्योंकि देखिए क्या होता है ना कि हमारे पास आंसर तो रहता है लेकिन हमें क्वेश्चन ही नहीं पता रहता कि साला क्वेश्चन पूछ क्या रहा है। होता है कि नहीं होता है ऐसा? हमारे पास आंसर तो रहता है। क्लियर हो गया बेटा? कॉजेज ऑफ डिमांड, क्या कारण है जिससे डिमांड इफेक्ट करती है। ठीक है, तो देखो जब आप डिमांड की बात कर रहे हो तो डिमांड को इफेक्ट करने वाले भी कितने कारण हो सकते हैं भैया? दो कारण ही हो सकते हैं। अब आप कहोगे सर दो कारण कौन कौन से? अरे वही इंडिविजुअल वाला और दूसरा कौन सा, मार्केट वाला। इंडिविजुअल वाला और दूसरा आपका कौन सा बेटा, मार्केट वाला। ध्यान से सुनिएगा, जब आप इंडिविजुअल की बात करते हैं तो इंडिविजुअल को इफेक्ट पांच चीजें करती हैं। इंडिविजुअल को इफेक्ट कितनी चीजें करती हैं बेटा? पांच चीजें करती हैं। मार्केट वाला भी बाद में देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो इंडिविजुअल को इफेक्ट कर दे वो होता है आपका ऑन प्राइस ऑफ कमोडिटी। सबसे पहला कारण on price of a commodity. बताओ कितने लोग मेरी इस बात से सहमत हैं? कितने लोग मेरी इस बात से सहमत हैं? ऑन प्राइस ऑफ कमोडिटी, हाथ नीचे। मतलब क्या है सर कि अगर मान लीजिए किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ रहा है, क्या हो रहा है बेटा? बढ़ रहा है, तो ऑटोमेटिक उसकी जो डिमांड है वो डिमांड आपकी क्या होगी बेटा? घटेगी कि नहीं घटेगी? ऑटोमेटिक उसकी डिमांड क्या हो जाएगी? घट जाएगी। यानी ये कारण समझ में आया कि नहीं? यानी on price of the commodity. Clear हो गया बेटा? कोई समस्या तो नहीं? चलिए आगे दूसरा देखते हैं। और दूसरा पॉइंट ये लिख लिया सबने, ऑन प्राइस ऑफ कमोडिटी, ये लिख लीजिएगा ताकि आप याद भी रहे इसको। चलें आगे, देखिए दूसरा दूसरा कारण क्या है। दूसरा है आपका बेटा, <clears throat> दूसरा है आपका प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स। लिखिए मेरे साथ, दूसरा है आपका प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स। अब आप कहोगे सर ये क्या कॉन्सेप्ट है, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स। देखो रिलेटेड गुड्स का मतलब क्या होता है। जब आप रिलेटेड गुड्स की बात करते हो बेटा, तो रिलेटेड गुड्स को हम दो भागों में क्लासीफाई करते हैं। कितने भागों में क्लासीफाई करते हैं बेटे? दो भागों में क्लासीफाई करते हैं। एक होता है आपका सब्स्टिट्यूट गुड्स, लिख लीजिए मेरे साथ। एक होता है आपका क्या? सब्स्टिट्यूट गुड्स, और दूसरा होता है आपका कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। दूसरा क्या होता है बेटा आपका? कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। अब आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि सर ये सब्स्टिट्यूट गुड्स क्या होता है? तो देखो सब्स्टिट्यूट गुड्स का मतलब होता है this type of goods can be easily replace with each other. This type of goods can be easily replace. मतलब क्या है, जैसे आप जाओ आ, आ, पानी की बोतल लेने के लिए, आप क्या कहते हो? जनरली 99% लोग, 99 ज्यादा बोल दिया, 90% लोग यही कहते हैं भैया बिसलेरी देना, यही कहते हैं ना। उसने कहा नहीं भैया वो किनले वाला है, अच्छा लाओ।
भैया वो रामदेव वाला है, प्यास लगी है तो आप वहां पे बिसलरी खोजोगे कि किनले खोजोगे कि रामदेव खोजोगे? अरे भैया पानी खोजोगे। क्या खोजोगे? पानी। और पानी के अलग अलग वो आ गए कि नहीं आ गए? ठीक है, तो इजीली सब्स्टिट्यूट कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? और एक एग्जाम्पल और देता हूं, जैसे मान लीजिए चाय और कॉफी, बहुत फेमस एग्जाम्पल है। जितने भी Economics पढ़ाने वाले टीचर हैं वो अक्सर चाय और कॉफी का एग्जाम्पल लेते हैं। तो उसी परम हाँ तो उसी परम हाँ मैं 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 स्टार्ट करूं? <laughs> अच्छा, तो उसी परंपरा को बढ़ाते हुए मैं भी किसका एग्जाम्पल लेता हूं? चाय और कॉफी का। तो अब आप सोचो कि अगर चाय पत्ती का रेट बढ़े लेकिन कॉफी का रेट स्टेबल है, चाय पत्ती का रेट बढ़े लेकिन कॉफी का रेट क्या है? स्टेबल है, तो जरा बताइए कस्टमर किसकी तरफ शिफ्ट होगा? ऑटोमेटिक किसकी तरफ शिफ्ट हो जाएगा? कॉफी की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। सही है। जैसे सपोज करो कि आप मार्केट में गए, पहले चाय दस रुपए की आती थी, कॉफी भी दस रुपए की आती थी, ठीक है। अगले दिन आप गए, आपने कहा भैया चाय, उसने कहा भैया पंद्रह रुपया या बारह रुपया, तो आपके दिमाग में आएगा अच्छा कॉफिया कितने की है? तो भैया वो दस ही की है, एक काम करो कफिए दो, एक काम करो क्या कफिए दो, यही है ना। यानी कहने का मतलब है ये भी तो कारण है डिमांड को क्या करने का, इफेक्ट करने का कि नहीं। यानी देखो प्राइस कॉफी की कांस्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा, प्राइस कॉफी की क्या है? कांस्टेंट है, मतलब नो चेंज, लेकिन फिर भी उसकी डिमांड क्या हो गई? बढ़ गई। ये एक्सेप्शन में भी अभी आप पढ़ेंगे, याद रखे रहिएगा। जब मैं आपको एक्सेप्शन समझाऊंगा तो एक्सेप्शन में ये पॉइंट फिर से आएगा, यानी product price of the substitute goods. Clear हो गया, समझ में आ गया बेटा? जब आपको चैप्टर मैंने लिखाया था तो एक लास्ट एक पॉइंट भी मैंने उसमें लिखाया था एक्सेप्शन वाला, लिखाया था कि नहीं लिखाया था? तो वो भी आप साथ ही साथ समझते रहो। एक्सेप्शन का मतलब जहां पे आपका इनवर्स रिलेशन नहीं चलता। कॉफी का प्राइस क्या है? कांस्टेंट है, तो उसका डिमांड में क्या रहना चाहिए था? कांस्टेंट रहना चाहिए था, लेकिन टी की प्राइस की बढ़ने की वजह से उसका डिमांड ऑटोमेटिक क्या हो गया? बढ़ गया। तो एक्सेप्शन रूल लग गया कि नहीं लग गया यहां पे? पॉइंट क्लियर हो गया बेटा? चलिए पहले लिखिए यहां पे सब्स्टिट्यूट लिखिए। मान लीजिए सवाल आता है दो नंबर का कि एक्सप्लेन द सब्स्टिट्यूट गुड्स, तो उसमें लिखेंगे बेटा, लिखिए which can be, which can be replace, which can be replace with each other.
with each other. Point clear हो गया बेटा? अच्छा, कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या है सर? कॉम्प्लीमेंट्री का क्या है सर मतलब? तो कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या होता है? जिसको आप चाहकर भी अलग नहीं कर सकते, जिसको आप चाहकर भी क्या नहीं कर सकते, अलग नहीं कर सकते। जैसे हाँ, फेमस एग्जांपल पेट्रोल और कार, है ना, ink and pen, the famous, ठीक है, द फेमस एग्जांपल, ठीक है, चीनी और चाय, चीनी और चाय भी कह सकते हो, लेकिन फिर उसे आप क्या करोगे, रिप्लेस कर सकते हो, लेकिन गुड़ से, है ना, गुड़ से रिप्लेस, तो वो आपका कॉम्प्लीमेंट्री में नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखो कि अब ये जो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है ये भी सब्स्टिट्यूट की तरह चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। एग्जाम्पल, जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया बेटा पेट्रोल का और किसका, आपका कार का, ठीक है। तो पेट्रोल का अगर प्राइस बढ़ेगा तो जरा बताइए कार की डिमांड पे क्या प्रभाव पड़ेगा। कार की डिमांड मतलब पेट्रोल गाड़ी, पेट्रोल गाड़ी की जो डिमांड है वो बढ़ेगी कि घटेगी? सर वो घटेगी। कारण क्या है? क्योंकि उसके जगह डीजल गाड़ी आ जाएगी। और सर मान लो पेट्रोल भी बढ़ रहा है, डीजल भी बढ़ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं, उसके जगह इलेक्ट्रिसिटी गाड़ी आएगी। आ रही है कि नहीं आ रही है मार्केट में? आप 2024 चल रहा है, यकीन मानना 2030 तक, 2030 तक आपको इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ ही मार्केट में दिखेंगी, ये आप जानिए, ठीक है। मार्केट में आपको इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ ही दिखेंगी, ठीक है बेटा, ये बात समझ में आ गई। तो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में क्या होता है कि किसी एक प्रोडक्ट का, ए बेटा, ए आवाज नहीं, किसी एक प्रोडक्ट का प्राइस क्या होता है, बढ़ता है, तो जो उससे रिलेटेड है उसका भी प्राइस ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा बेटा, बढ़ जाएगा। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? लिखिए जरा यहाँ पे, विच कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में लिखिएगा, which are demanded, which are demanded, which are demanded together, which are demanded together, ठीक है बेटा। तो कॉम्प्लीमेंट्री में क्या होगा कि those goods which are demanded together, example petrol और कार। क्लियर हो गया बेटा? चलो फिर आगे बढ़ते हैं। अब ये तो हो गया। अच्छा, पहला रीजन क्या था? ऑन प्राइस। दूसरा रीजन क्या है? प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स। समझ में आ गया? अब आओ तीसरा देखते हैं। सर तीसरा कारण क्या है? तो तीसरा कारण है बेटा आपका तीसरा है आपका इनकम ऑफ कंज्यूमर। तीसरा है आपका कारण बेटा income of consumer, income of consumer. तो इनकम ऑफ कंज्यूमर का मतलब क्या होता है? परचेजिंग पावर ऑफ कंज्यूमर, आप ये भी कह सकते हो परचेजिंग पावर ऑफ कंज्यूमर। ठीक है बेटा, इनकम ऑफ कंज्यूमर का मतलब परचेजिंग पावर ऑफ कंज्यूमर। अच्छा, एक देखिए जरा ध्यान से, जब आप इनकम ऑफ कंज्यूमर की बात करते हो तो इनकम ऑफ कंज्यूमर को समझने के लिए आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा गुड्स, यानी जिसकी हम कर रहे हैं डिमांड, जिसकी हम क्या कर रहे हैं बेटा, डिमांड। ठीक है, और इस गुड्स का, गुड्स को हम दो भागों में क्लासीफाई करेंगे। एक जिसे हम कहेंगे बेटा अच्छी क्वालिटी का गुड्स, जिसे हम क्या कहेंगे, अच्छी क्वालिटी का गुड्स, और दूसरे जिसे हम कहेंगे आपका खराब क्वालिटी का गुड्स। तो अच्छी क्वालिटी के गुड्स को हम लोग कहते हैं नॉर्मल गुड्स, और खराब क्वालिटी के गुड्स को हम लोग क्या कहते हैं आपका इंफीरियर गुड्स। बात क्लियर हो गई बेटा। अच्छा, एक ग्रिफिन गुड्स भी होता है। ग्रिफिन का मतलब होता है जो महाघटिया है, जो घटिया तो है लेकिन महाघटिया है, मतलब खा लोगे तो अस्पताल जाना निश्चित है। ठीक है, महाघटिया। चलो आओ अभी उसकी चर्चा बाद में करेंगे, फिलहाल तो अभी आप देखिए इनकम ऑफ कंज्यूमर को हमें समझने के लिए क्या समझना है, गुड्स को समझना है जिसकी हम डिमांड कर रहे हैं। और गुड्स को हम कितनी कैटेगरी में बांटेंगे बेटा, दो कैटेगरी में बांटेंगे। एक है आपका नॉर्मल, दूसरा क्या है आपका इंफीरियर। तो किसी ने पूछा व्हाट इज द नॉर्मल, तो means that goods which good quality, that good which are the good quality. और अगर किसी ने पूछा कि what is the inferior, means that good which have the bad quality. आप यहां पे लिख लीजिएगा बैड क्वालिटी ऑफ गुड्स, याद रखने के लिए, बैड क्वालिटी ऑफ गुड्स। और ये क्या है बेटा, गुड क्वालिटी ऑफ गुड्स, या गुड के जगह बेस्ट क्वालिटी ऑफ गुड्स लिखिए, बेस्ट क्वालिटी ऑफ गुड्स। बात समझ में आ गई बेटा। तो अब देखिए इसका प्रभाव कैसे होगा, देखिए जरा ध्यान से। जैसे किसी भी व्यक्ति की इनकम बढ़ेगी, जैसे ही किसी व्यक्ति की इनकम क्या हो जाएगी बेटा, बढ़ेगी। जरा बताइए जो आपका नॉर्मल गुड्स का डिमांड है वो बढ़ेगा कि घटेगा?
व्यक्ति का नॉर्मल गुड्स का डिमांड है बढ़ेगा कि घटेगा? ऑब्वियसली सर उसका डिमांड क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। लेकिन what about the inferior goods, उसका डिमांड क्या होगा? उसका डिमांड क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि अब हम घटिया क्वालिटी का सामान नहीं खरीदेंगे, सही है ना। ठीक उसी प्रकार अगर हम इनकम को घटाएँ, मान लीजिए किसी उस व्यक्ति की इनकम घट गई, तो उसका जो नॉर्मल गुड्स का जो परचेजिंग पावर था वो भी कम हुआ, यानी अब उसका डिमांड ऑटोमेटिक हम क्या करेंगे, घटा देंगे। और जो आपका इंफीरियर गुड्स है अब उसका डिमांड फिर से क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। बताओ बेटा समझ में आया कि नहीं आया, कोई दिक्कत तो नहीं? तो अब आपको यहाँ पर एक चीज और समझनी है कि इनकम और नॉर्मल गुड्स के बीच में, इनकम और नॉर्मल गुड्स के बीच में पॉजिटिव रिलेशन होता है। क्या होता है आपका? पॉजिटिव रिलेशन होता है, यानी दोनों एक साथ बढ़ेंगे या फिर दोनों एक साथ क्या हो जाएँगे, घट जाएँगे। ठीक है, इनके बीच में क्या होता है बेटा, पॉजिटिव रिलेशन। एक नंबर का सवाल यहां से आता है, what is the relation between the income and normal goods, तो आप आंसर क्या देंगे कि सर ये आपका क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है। लेकिन अगर आपसे कोई ये पूछ ले कि जरा बताओ what is the relation between the income and inferior goods, what is the relation between the income and inferior goods, तो बेटा आप यहां पे क्या कहोगे कि सर इनके बीच में निगेटिव रिलेशन है या इनवर्स रिलेशन है। बताइए बेटा जी समझ में आ गया कि नहीं आ गया, कोई समस्या तो नहीं, कोई दिक्कत तो नहीं? एक नंबर का सवाल यहां से भी बन सकता है। तो तीसरा इफेक्ट हमने समझ लिया कि नहीं समझ लिया? पहला इफेक्ट क्या था, on price of the commodity. दूसरा क्या था आपका, बताइए जरा, दूसरा क्या था, price of the related goods. और तीसरा क्या था आपका, इनकम ऑफ द कंज्यूमर। बताइए बेटा समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ते हैं, अपने चौथे पॉइंट यानी चौथे कॉज को देखते हैं। और चौथा कॉज है हमारा taste and preference. Taste and preference, sir ये होता क्या है? जैसे क्या होता है ना बेटा, कुछ लोगों को किसी चीज की आदत लग जाती है, ठीक है, कुछ लोगों को किसी चीज की क्या लग जाती है, आदत लग जाती है, और फिर उस आदत की वजह से प्राइस पर कोई मतलब नहीं, बढ़ेगा तो भी लेंगे, घटेगा तो भी लेंगे, सही है कि नहीं है? बढ़ेगा तो भी लेंगे और घटेगा क्या होगा आपका, ते भी तो भी लेंगे, ठीक है। हाँ, कुछ बच्चे तो मुस्कुराने लगे हैं कि हाँ हाँ सर ये वाला बिना समझाए हम समझ गए, क्योंकि एग्जाम्पल दो तीन ठो घूम गया है क्लास में। <laughs> कोविड के बाद सबसे पहले क्या खुला था? दारू का ठेका। अरे लोग लाइन लगा लगा ले रहे थे, पाँच पाँच लाख, दस दस लाख, पंद्रह पंद्रह लाख की तो लोग दारू खरीद लिए। यानी taste and preference, taste and preference. लेकिन आप एग्जाम में ये नहीं लिखेंगे सर <laughs> दारू, तो इसको समझाने के लिए आपको लिखना पड़ेगा। तो देखो, जब आप टेस्ट और प्रेफरेंस की बात करते हो, ध्यान दो बेटा, जब आप किसकी बात करते हो, टेस्ट और प्रेफरेंस की बात करते हो, तो ये तीन कैटेगरी में आपका कन्वर्ट किया जाता है या तीन कैटेगरी में हमें इसको समझना रहता है। एक होता है आपका इंडिविजुअल टेस्ट, इसमें आपका क्या है बेटा, इंडिविजुअल टेस्ट। दूसरा होता है आपका ट्रेंड, जिसे आप क्या कहते हो, फैशन ना, ट्रेंड एंड फैशन। और फिर तीसरा होता है बेटा क्लाइमेट इन्वायरमेंट, क्लाइमेटिक इन्वायरमेंट। ठीक है, अब ध्यान से समझो बेटा, जब आप इंडिविजुअल टेस्ट की बात करते हैं, इंडिविजुअल प्रेफरेंस की बात करते हैं, तो यहां पर आपके दो इफेक्ट या दो कॉज आएंगे समझने के लिए। क्या कारण है बेटा, ध्यान से समझिएगा। इंडिविजुअल में आपको यह चेक करना पड़ेगा कि सर किस प्रोडक्ट की लाइक और किस प्रोडक्ट की डिसलाइक हमारे सामने आ रही है। किस प्रोडक्ट की लाइक और किस प्रोडक्ट की हमारे सामने क्या आ रही है बेटा, डिसलाइक आ रही है। जैसे एग्जांपल से समझते हैं, 2023 की बात है, 2024 में तो नहीं, लेकिन 2023 में एक शब्द बहुत बार आप लोगों ने सुना होगा जिसका नाम था बाइकॉट। कुछ भी हो, बाइकॉट फलाने, बाइकॉट धमाके, बाइकॉट ढिकाने। और बाइकॉट की वजह से कुछ अच्छी अच्छी चीजें खराब हो गई और कुछ खराब चीज मार्केट में आई ही नहीं। हुआ था कि नहीं हुआ था? इसका एक एग्जाम्पल देते हैं हम आपको। एक मूवी आई थी आदि पुरुष, मेरे ख्याल से इंडिया की सबसे हाई बजट की पिक्चर थी, मतलब सबसे नहीं लेकिन हाँ उसमें आ जाएगा, लिस्ट में आ जाएगा। ठीक है, जैसे ही उसका ट्रेलर आया, लोगों ने मार डिसलाइक, मार डिसलाइक, बाइकॉट ये, बाइकॉट वो, बाइकॉट वो, मतलब उसके मेकर को पिक्चर एक साल बाद शिफ्ट करनी पड़ गई, ये सोच के कि लोग भूल जाएंगे। और लोग ठहरे यहाँ के खलियर, उन्होंने कहा अच्छा हमसे चालाकी, जब आएगा हम फिर करेंगे। <laughs> तो कहने का सीधा सीधा मतलब ये है कि अगर एक इंडिविजुअल, एक कम्युनिटी इस पे डिसाइड कर ले जाए कि सर हमको ये पसंद है, इसका मतलब उसका डिमांड ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। और अगर वो कम्युनिटी कह दे ना ना भगा, उसका डिमांड ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, घट जाएगा। यानी उसके प्राइस की चेंज करने की कोई जरूरत है ही नहीं। खाली इंडिविजुअल अच्छा कर दे तो अच्छा हो जाएगा, इंडिविजुअल खराब कर दे तो उसे क्या कर देंगे, खराब।
ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा? कोई दिक्कत तो नहीं? यानी अगर लाइक की संख्या ज्यादा बढ़ेगी तो उसका क्वांटिटी डिमांड भी क्या होगा बेटा, बढ़ जाएगा। और अगर डिसलाइक की संख्या ज्यादा बढ़ी तो उसका क्वांटिटी डिमांड भी ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, घट जाएगा। बताओ कोई समस्या तो नहीं? अब ट्रेंड की बात करते हैं, फैशन। अच्छा, फैशन एक ऐसी चीज होती है जो समय-समय पे बदलती रहती है, और फैशन एक ऐसी भी चीज है जो 10 साल बाद फिर से रिपीट भी होती है। एग्जाम्पल देते हैं, आप लोगों ने देखा होगा पहले के चश्मे कैसे आते थे, गांधी जी वाले गोल गोल, बीच में वी शेप के चश्मे आने लगे थे, फिर उसके बाद फिर से किसी हीरो हीरोइन ने गोल चश्मा लगा लिया, फिर से साला गोल चश्मा का दौर आ गया, आया कि नहीं आया? तो ट्रेंड एक ऐसी चीज है, जैसे एक तो बेल बॉटम नाम का, बेल बॉटम जीन्स चली है, बेल बॉटम, हाँ बेल बॉटम, ठीक है। तो ये भी चीज आप देखिए, ठीक है। या फिर मैंने एक चीज देखी है, यहाँ पे कुछ ऐसे, क्या कहते हैं उसे, डैमेज जीन्स, हाँ damage jeans, correct, damage jeans. किसी हीरो हीरोइन ने डैमेज जीन्स पहन लिया, पगलाए पड़े हैं, फटा जीन्स लेने के लिए लोग दस दस हजार पाँच पाँच हजार दे रहे हैं, ठीक है। हमारे आ, मित्र हैं एक ठो, तो वो जीन्स लेकर आए, हमसे कहे विपुल भैया हम जीन्स लाए हैं, हम कहे दिखाओ, दिखाए, फटा था उसका। <laughs> हम कहे यार कितने का है ये, कहे साढ़े तीन हजार का। हम कहे धत पागल कहीं का, फटा जीन्स लेकर आया है। तो सोचिए ट्रेंड है ये, यानी जिसका ट्रेंड रहता है बेटा, जिसका क्या रहता है, ट्रेंड रहता है, उसका डिमांड भी क्या रहता है, ज्यादा रहता है। और सर अगर जो ट्रेंड से गया तो उसका डिमांड भी ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, चला जाएगा। बात समझ में आ गई। अच्छा, क्लाइमेट इन्वायरमेंट पे भी बहुत प्रभाव है। क्लाइमेट इन्वायरमेंट कैसे, जैसे अपने अपना जो भारत है ये तो सर्वगुण संपन्न है, यानी यहाँ सब आपको देखने को मिलेगा। बरसात है, ठंडी है, गर्मी है, ठीक है, चिपचिपी वाली बरसात है, चिपचिपी वाली गर्मी है, है ना, पतझड़ है, है कि नहीं है, है अपना भारत सब कुछ है। तो अब जब भारत में दुनिया प्रकार के क्लाइमेट चेंज है तो दुनिया प्रकार की सब्जियों का भी तो ट्रेंड है। दुनिया प्रकार, जैसे अभी गर्मी है, मान लीजिए ठंडी है, तो ठंडी में क्या होता है कि जो गर्म कपड़े की जो डिमांड होती है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, सही है कि नहीं है? अच्छा, गर्मी में किसी को देखे हो स्वेटर पहनते हुए या स्वेटर खरीदते हुए? नहीं, मतलब क्लाइमेट जैसा रहेगा वैसे उसकी क्या हो जाती है, डिमांड हो जाती है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। गर्मियों में देखो डिमांड किसकी बढ़ती है, आइसक्रीम की बढ़ जाती है, पानी की बढ़ जाती है, कोल्ड ड्रिंक की बढ़ जाती है, है ना। अच्छा, ठंडियों में इसी ये सब खत्म हो जाता है, ये सब खत्म होके क्या बढ़ जाता है, चाय, कॉफी, गरम गाजर का हलवा, है ना, होता है कि नहीं होता, गज्जक, ठीक है, कच, क्या कचालू, कचालू। <laughs> चलिए, तो ये हो गया आपका क्या है, क्या नहीं नहीं कुछ बोले हो क्या, नहीं क्या बोले थे, घुघुरी, हाँ घुघुरी है, आलू वाली घुघुरी भाई, ठीक है। चलिए, तो क्लाइमेट इन्वायरमेंट भी आपका क्या करता है, डिमांड पे आपके इफेक्ट करता है। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? वेरी गुड। तो इन टेस्ट एंड प्रेफरेंस में कितने क्लासिफिकेशन करेंगे बेटा? इंडिविजुअल, दूसरा क्या है ट्रेंड, तीसरा क्या है आपका क्लाइमेट इन्वायरमेंट। कोनो समस्या तो नहीं है? चले फिर आगे, फिर फिर उस आ? फिर उसके बाद अगला एक लास्ट देखेंगे बेटा, लास्ट है आपका फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। पांचवा पॉइंट ध्यान से समझेंगे, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन बहुत बढ़िया चीज है ये, जो कि हम लोग अक्सर इस पे वर्क करते हैं। वो क्या है आपका फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। ध्यान से सुनना बेटा, ये जो फ्यूचर एक्सपेक्टेशन होता है ये होता क्या है? जैसे क्या होता है कि कुछ लोग ये सोचते हैं, जैसे मान लीजिए कोई भी प्रोडक्ट जब लॉन्च होता है तो उसका प्राइस क्या रहता है, ज़्यादा ही रहता है। जैसे मोबाइल की अगर हम बात करें तो कोई भी प्रोडक्ट अगर लॉन्च होता है तो उसका प्राइस क्या हो रहता है, ज़्यादा ही रहता है। लोग इंतज़ार करते हैं किसका, होली सेल का, दिवाली सेल का, क्रिसमस सेल का, और किसका, न्यू ईयर सेल का, वैलेंट वैलेंट अच्छा देखो जब फरवरी चल रही है दिमाग में वैलेंटाइन घूम रहा है मेरे। देखो मेरी बात सुनो बेटा, जब मैं छोटा बच्चा था, मतलब जब तक मेरी शादी नहीं हुई थी तब तक मैं छोटा बच्चा था, तब तक चौदह फरवरी मेरे लिए मनहूस थी। मनहूस का मतलब उस सच में उस समय मैं दूसरों को देख के यही सोचता था, भगवान हमने क्या पाप किया है, हमने कुछ पाप किया है क्या जो उसकी सजा मिल रही है। लेकिन इत्तेफाक ऐसा कि 2019 14 फरवरी मेरी शादी हो गई उसी समय, यानी यानी हाँ, तो यानी भगवान ने कहा कि जाओ, ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे। हाँ इकट्ठा ही दे दिए, लेकिन इतनी खुशी देने की क्या आवश्यकता थी। हाँ भगवान ने इतनी खुशी दे दी कि अब हम ना उसको समा पा रहे हैं ना उसको। चलिए आगे बढ़ेंगे, कोई बात नहीं। तो इसी को कहते हैं बेटा फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। यानी अगर आपको लगता है कि किसी भी प्राइस को ध्यान से सुनना, कोई भी जो प्रोडक्ट है, कोई भी आपका क्या है, कोई भी प्रोडक्ट है जिसका प्राइस, ध्यान से सुनना बेटा, जिसका प्राइस फ्यूचर में जिसका प्राइस आपका क्या फ्यूचर में इंक्रीज हो सकता है, जिसका प्राइस फ्यूचर में क्या हो सकता है, इंक्रीज, तो इसका मतलब है उसकी हम डिमांड क्या करेंगे बेटा, ज्यादा करेंगे कि कम कर देंगे? अरे फ्यूचर में होगा, एक महीना बाद होगा, दो महीना बाद होगा, एक काम करो महीने खरीद लो, अब महीने क्या कर लो, खरीद लो। होता है कि नहीं होता है? अब जैसे मैं आपको बताऊं, इस समय जो किशमिश है, किशमिश देखियो ना, अंगूर इस समय खूब मिल रहा है, लेकिन किशमिश तो हर महीने मिलती है। तो लोग इस समय जो किशमिश के वेंडर हैं वो क्या करते हैं कि सारे अंगूरों को इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं, है ना, ताकि वो साल भर उसको क्या करते रहें, रोटेट करते रहें। ये भी तो चीज है। तो ठीक उसी प्रकार जैसे मैंने कहा क्या क्या कहा कि अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस फ्यूचर में इंक्रीज होगा तो आज प्रेजेंट टाइम में उसकी जो डिमांड है बेटा वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। लेकिन इसी के जस्ट अपोजिट अगर मान लीजिए सर हमको ये लगता है कि सर फ्यूचर में उसका जो प्राइस है, फ्यूचर में जो उसका प्राइस है वो क्या हो सकता है बेटा, घट सकता है। फ्यूचर में उसका प्राइस क्या हो सकता है, घट सकता है। तो एक काम करो, इंतजार करो उसके घटने का, तो हम उसकी डिमांड क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, कम कर देंगे। होता है कि नहीं होता है बेटा? बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो ये है आपका फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। बात क्लियर हो गई बेटा जी? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। और एक चीज और सुनिएगा, अब आप फंक्शन को थोड़ा सा फॉर्मूले के रूप में लिख लीजिए। किसके रूप में लिख लीजिए बेटा? फॉर्मूले के रूप में लिख लीजिए। लेकिन उससे पहले जरा यहां पे लिखेंगे, हाँ मैं ला रहा हूं, ला रहा हूं, ला रहा हूं, ये रहा ना फ्यूचर एक्सपेक्टेशन, ध्यान देना। लिखे हम, देखो ये नोट करो जल्दी से, फिर कर लिया नोट, ठीक है, ये रहा ना, ये रहा। तो इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल हम लोग पढ़ रहे थे, तो इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल में एक बार पूरा रिवाइज कर लेते हैं। इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल में हमने क्या क्या पढ़ा, सॉरी इंडिविजुअल डिमांड फंक्शन में क्या क्या पढ़ा हमने, प्राइस, ऑन प्राइस क्या पढ़ा था हमने, ऑन प्राइस सबसे पहले यही तो पढ़ा था। तो ऑन प्राइस को हम लोग कहते हैं बेटा पी एक्स कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? पी एक्स कहते हैं। जहां आपने लिखा है उसके आगे ब्रैकेट में लिख दीजिएगा क्या, पी एक्स। उसके बाद दूसरा पॉइंट है आपका क्या, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स, इसे हम कहते हैं बेटा पी आर कहते हैं, आर मतलब रिलेटेड गुड्स, ठीक है, क्या कहते हैं, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स। फिर उसके बाद अगला पॉइंट हमारा क्या था, इनकम ऑफ कंज्यूमर। इनकम को हम डिनोट करते हैं बेटा वाई से, किससे डिनोट करते हैं, वाई से। क्लियर हो गया बेटा। फिर उसके बाद इनकम के बाद हमारा अगला पॉइंट क्या था आपका, हाँ, तो इसको हम डिनोट, इसको हम डिनोट करते हैं आपका ट्रेंड, टी यानी ट्रेंड। ठीक है बेटा, समझ में आ गया बेटा। और फिर लास्ट है आपका फ्यूचर एक्सपेक्टेशन, इसको हम आपका डिनोट करते हैं आपका ई से। किससे डिनोट करते हैं? ई से, एक्सेप्ट, एक्सपेक्टेशन। क्लियर हो गया। तो कुल मिला के आपका क्या आ जाएगा, डी एक्स बराबर, देखिए डी एक्स बराबर एफ, फिर P X comma P R comma Y comma T comma E. समझ में आ गया बेटा, समझ में आ गया? नोट डाउन करेंगे। चलो बेटा आगे देखेंगे। तो अब देखिए जरा ध्यान से, तो यहां पे आप लोग स्टार दे के लिखिएगा, स्टार दे के उसी के नीचे लिखिएगा demand is a function of, star दे के लिखिएगा demand is the function of, देखो ये क्या लिखा है, डिमांड डी एक्स मतलब क्या, demand is a function, F मतलब क्या आपका फंक्शन, फंक्शन ऑफ, फिर आप लिखिए पहला, उसी के नीचे पॉइंट देकर लिखिएगा function of on price of goods, on price of goods, फिर दूसरा स्टार दीजिएगा, दूसरा क्या होगा आपका, price related goods, price related goods, price related goods. अच्छा तीसरा क्या होगा बेटा, very good, income of consumer, income of consumer. फिर उसके बाद अगला क्या होगा बेटा, very good, taste and preference, बहुत सुंदर। और फिर लास्ट क्या है बेटा आपका, बिल्कुल सही, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। ठीक है, अब जहां पे आपने प्राइस ऑफ ऑन गुड्स लिखा है उसके आगे ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, पी एक्स। जहां पे लिखा है आपने प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स क्या लिखेंगे, P R. Income of consumer क्या लिखेंगे, वाई। फिर टेस्ट एंड प्रेफरेंस में क्या लिखेंगे?
हो गया बेटा? चलिए, तो ये तो हो गया आपका इंडिविजुअल। अब बात करते हैं हम लोग किसकी, मार्केट की। तो देखो जब आप मार्केट की बात करते हो बाबू, तो मार्केट में इंडिविजुअल वाला सारा पॉइंट आएगा कि नहीं आएगा? आप बताओ मुझे। इंडिविजुअल में तो सारा पॉइंट आएगा ना, दो एडिशनल पॉइंट आते हैं। दो आपके क्या आते हैं, एडिशनल पॉइंट आते हैं। पहले वो फॉर्मूला लिख लीजिए जो अभी आप लिखकर आए हैं, यानी market demand function, P X P R, P X P R, फिर आपका क्या आ जाएगा, इनकम, फिर क्या आ जाएगा, ट्रेंड, ट्रेंड, ट्रे, अ, क्या है, टेस्ट एंड प्रेफरेंस, फिर क्या है आपका फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। ये तो इंडिविजुअल का भाग है ना, लेकिन अब मार्केट में दो और आएगा, और दो वो क्या है बेटा, एक है आपका एन और दूसरा है आपका वाई डी। वाई डी, देखो वाई का मतलब क्या था, इनकम, और डी मतलब डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। तो यहां पे आप ऐसे लिख लीजिएगा distribution of income, distribution of income. अच्छा सर एन वाला नहीं बताया आपने, एन का मतलब होता है बेटा आपका पॉपुलेशन साइज, पॉपुलेशन साइज, ठीक है, कि मतलब आपके, अ, इंडिया में, जैसे इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया क्या है, अभी कुछ महीने पहले उसने चाइना को दो कंटाप मारा, उसने कहा बक बहुत दिन हो गया तू अपनी पहली पोजीशन पे है, अब मैं आऊंगा। <laughs> यानी क्या हो गया आपका, वर्ल्ड का लार्जेस्ट पॉपुलेशन हमारे पास है ना। चलो, तो इसे क्या कहेंगे बेटा, नंबर ऑफ पॉपुलेशन साइज या पॉपुलेशन साइज लिख लीजिएगा, पॉपुलेशन साइज। इसका मतलब क्या है बेटा, जिस देश का पॉपुलेशन ज्यादा रहेगा उस देश, देश में उस क्वांट, उस प्रोडक्ट की डिमांड भी क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। और जिस देश में पॉपुलेशन कम रहेगा वहां की उसमें उस, अ, प्रोडक्ट की जो क्वांट-, क्वांटिटी डिमांड है वो क्या होगी आपकी, कम रहेगी। यानी कहने का मतलब है जिस देश का पॉपुलेशन साइज ज्यादा वहां की क्वांटिटी डिमांड भी क्या ज्यादा, और जिस देश का पॉपुलेशन साइज कम उस देश का क्वांटिटी डिमांड भी क्या आपका कम। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अच्छा एक चीज और जानो, अब हम बात करते हैं अन डिस्ट-, सॉरी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम की बात करते हैं। तो जब आप डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम की बात करते हैं तो जरा बताइए हमारे देश में जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम है वो इक्वल है कि अनइक्वल है?
अनइक्वल है ना? इक्वल है कि अनइक्वल है? सर अनइक्वल है। तो इसका मतलब सीधी सी बात है, जहां पर पैसा ज्यादा होगा, जिनके पास पैसा ज्यादा होगा वहां की डिमांड भी क्या होगी, ज्यादा होगी। अब जैसे अगर आप देखो जो पॉश एरिया होते हैं, पॉश एरिया का मतलब जहां बहुत पैसे वाले लोग रहते हैं, वहीं पे आपको कदम कदम पे मॉल दिखेंगे, कदम कदम पे ग्रोसरी स्टोर दिखेगा। हम लोग पहले उसे क्या कहते थे, किराना दुकान, अब बदल के उन्होंने नाम दे दिया ग्रोसरी। चलो ठीक है, अपनी अपनी बात है भैया, अपना अपना श्रद्धा है। फिर उसके बाद वहां पे देखिए एकदम साफ सफाई बड़ी बेहतरीन तरीके से होगी, है ना। मतलब वहां पे आप ये जानिए कि दो रुपए की चीज आप दो सौ में बेच दीजिए, लोग बड़े आराम से खरीद लेंगे। लेकिन जहां पर पैसा नहीं है, जहां के जहां भाई ऐसी बस्तियां भी हैं, ऐसे नहीं कि बस्तियां नहीं हैं, तो वहां पर अगर आप वो डिमांड लेकर जाएंगे तो क्या वो क्वांटिटी लेकर जाएंगे तो क्या वहां पे डिमांड होगा? क्या वहां पे डिमांड नहीं होगा? ये तो वही बात हो गई कि आप गांव में एक ठो मॉल खोल दीजिए, गांव में क्या कर दीजिए, मॉल खोल दीजिए, बढ़िया सा मॉल खोल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, हम लोग पहुंचेंगे, पहुंचेंगे, अलग बात है ले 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 या ना ले, और तुम भगा तो सकते नहीं हो, कभी बकरी लेके पहुंचेंगे, कभी गाय लेकर पहुंचेंगे, कभी कुछ लेकर पहुंचेंगे, लेकिन पहुंचेंगे जरूर। लेकिन खरीदेंगे कि नहीं खरीदेंगे वो हमारे ऊपर डिपेंड है। क्यों? क्योंकि अगर हमारे पास इनकम होगी तो देखो डिमांड में मैंने तीन चीज बताई थी, पहला क्या, desire to buy, then capacity, and last क्या है, विलिंगनेस। तो हमारे पास डिजायर तो है लेकिन कैपेसिटी नहीं है, और अगर कैपेसिटी है तो इच्छा नहीं है, ये भी चीज देख लीजिए। क्लियर हो गया बेटा? तो ये हो गया आपका क्या, डिमांड, मार्केट डिमांड फंक्शन। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया? कोई दिक्कत तो नहीं? समझ में आ गया? अगर आ गया क्वेश्चन तो लिख लेंगे, ये सारी चीजें फिर आपको एक्सप्लेन करनी पड़ेंगी, फिर याद रखे रहिएगा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। और नेक्स्ट टॉपिक बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है और जिसका नाम क्या है आपका, लॉ ऑफ डिमांड। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम क्या है आपका, लॉ ऑफ डिमांड। ये जो फ्लुएंसी बनी है, ध्यान से सुनिए, ये जो रफ्तार बनी है, कृपया करके इसको बनाने में मेरा साथ दें। अभी मैं आपको ब्रेक दूंगा तो वो ब्रेक पांच मिनट का नाम का होता है, कोई भाग जाएगा वहां, कोई भाग जाएगा वहां, ठीक है, तो मजा नहीं आएगा और अब फिर आपका जो कंसंट्रेशन बना है वो टूट जाएगा। तो इसी वजह से ब्रेक और एक कैंसिल, लॉ ऑफ डिमांड की तरफ चलते हैं और समझते हैं कि लॉ ऑफ डिमांड होता क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, इतना इंपॉर्टेंट है जितना रा-, सोनिया गांधी को अपना लड़का इंपॉर्टेंट लगता है, यानी राहुल। ठीक है बेटा, ये जानिए आप, सोनिया से पूछो who is the prime minister, Rahul Gandhi. ठीक है, चलो आओ देखेंगे। चलो लिखो बेटा, it show the inverse, it show the inverse relation, it show the inverse relationship between price of commodity and its quantity demanded, its quantity demanded, quantity demanded, comma, other factor, other factor remain constant. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये, remaining constant, other factor remaining constant. और अदर फैक्टर में जरा बताइए कौन कौन से फैक्टर हैं, अदर फैक्टर में कौन कौन से फैक्टर हैं? अभी अभी आपने पढ़ा, पहला क्या था, पहले वाले को छोड़कर, दूसरा क्या था आपका पीआर, दूसरा क्या था आपका वाई, तीसरा क्या था आपका टी, फिर क्या था आपका ई, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। क्लियर हो गया बेटा? नहीं, ध्यान से समझिएगा। इसमें कहता है, किसी ने पूछा what is the law of demand, तो आप सीधा कहना कि sir it show the inverse relationship between, inverse मतलब उल्टा, it show the inverse relationship between price of commodity and quantity demanded when other factor remain constant, when other factor remain constant. और अदर फैक्टर में आपका क्या आ जाएगा, पीआर यानी price of related goods, income, फिर उसके बाद टेस्ट एंड प्रेफरेंस, ई यानी आपका क्या, आपका फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। लिख लीजिएगा, इसके नीचे आप स्टार दे के लिखेंगे price of related goods, price of related goods.
Price of related goods, taste and preference, taste and preference, price of related goods do not change, ये भी लिख लीजिएगा। टेस्ट एंड प्रेफरेंस, अरे सॉरी इनकम, इनकम मैं तो चेक कर रहा था आप लोग हैं लिख रहे हैं कि नहीं। नो इनकम चेंज, लाइन तो पढ़ो, no income change of the buyer. फिर उसके बाद taste and preference remain constant, remain constant. फिर उसके बाद future expectation remain constant, future expectation remain constant. बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं? चलें फिर आगे। ओके, नोट डाउन करेंगे। तो लॉ ऑफ डिमांड क्या होता है समझ में आ गया सबको? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो अब अगला पॉइंट हमारा क्या है देखते हैं। अब देखिए, जब आप, अ, चलिए एक डायग्राम बना लेते हैं पहले। चलिए आइए देखते हैं। जब आप इनवर्स रिलेशन की बात करते हैं, जब आप किसकी बात करते हैं, इनवर्स रिलेशन की बात करते हैं, तो इनवर्स रिलेशन दो तरीके से वर्क करेगा। एक क्या होगा कि आपका प्राइस बढ़ेगा तो आपका डिमांड क्या हो जाएगा, घट जाएगा। और दूसरा रिलेशन क्या एक्सप्रेस करेगा कि सर प्राइस घटा, डिमांड क्या हो गया, बढ़ गया। प्राइस घटा और डिमांड क्या हो गया आपका, बढ़ गया। आइए देखते हैं बेटा, एग्जाम्पल लिखेंगे। ये हमारा प्राइस है और इसी के आधार पे डायग्राम बनाएँगे। प्राइस है आपका पाँच, दस, पंद्रह, बीस। क्वांटिटी है आपका, क्वांटिटी डिमांड है बीस, पंद्रह, बीस, पंद्रह, दस, पाँच। ठीक है, तो पहला पॉइंट हमारा क्या होगा, when Price of commodity, price of commodity increase, when price of commodity increase, तो अगर प्राइस ऑफ कमोडिटी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, तो क्या इफेक्ट पड़ेगा आपके ग्राफ पे, आइए देखते हैं। ये हो गया आपका एक्स, ये हो गया आपका ज़ीरो, ये हो गया आपका क्या वाई, ये हो गया आपका प्राइस, ये हो गया आपका क्या क्वांटिटी। ठीक है, हेडिंग क्या लिखा है आपने, when price of commodity increase. ठीक है, उससे पहले ज़रा ये छोटे छोटे पॉइंट पहले कर लीजिए। यहाँ पे क्या होगा, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस। ठीक है, चलो आओ देखते हैं। जब आपका प्राइस पाँच था तो आपका डिमांड क्या था, आपका डिमांड क्या था, बीस था। ये लीजिए, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये हो गया हमारा क्या, पहला क्वांटिटी। तो मान लीजिए क्यू वन ले लीजिए, तो क्या ले लीजिए आप, क्यू वन ले लीजिए। देन उसके बाद प्राइस बढ़ा, क्वांटिटी क्या हो जाएगी बेटा, बढ़ेगी कि घटेगी? प्राइस बढ़ा और क्वांटिटी ऑटोमेटिक क्या हो गई, घट गई कि नहीं घट गई? देखिए, ये देखिए लेफ्ट साइड क्वांटिटी शिफ्ट हो गई कि नहीं शिफ्ट हो गई, और इधर आपका प्राइस पे क्या प्रभाव पड़ा, प्राइस बढ़ गया। ये जरा तीर देखो, तीर, पहले तीर पे नजर डालो। क्वांटिटी आपकी पहले क्या थी, क्यू थी, अब क्वांटिटी क्या हो गई आपकी, क्यू वन हो गई। प्राइस पहले क्या था आपका, ये मान लीजिए पी है आपका, ये आपका क्या है, पी है, और ये अब क्या हो गया, पी वन हो गया। बात समझ में आ गई? यानी जैसे ही आपका प्राइस बढ़ा, क्वांटिटी ऑटोमेटिक क्या हो गई, डाउन हो गई। ये ग्राफ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ग्राफ समझ में आ गया? बस इसके आगे क्या बनाओगे, रहने दो अब। हाँ बस हो गया, बन गया, बन गया। दो इफेक्ट दिखाना था, दिखा दिया आपने। सर इतना सारा टेबल बनाए थे, अब आपकी इच्छा आगे बनाइए, मना कौन कर रहा है, और क्या। ठीक है, और ये आपका क्या है बेटा, डीडी को क्या बताया था मैंने, डिमांड कर्व, और ये आपका क्या है, डिमांड कर्व डाउन स्लोपिंग। क्या है आपका, डाउन स्लोपिंग।
बात क्लियर हो गई? चलिए आगे बढ़ें फिर। अब दूसरा वाला देखते हैं। जब आपका प्राइस क्या होगा, ये, अ, जो तीर बनाई है ये तीर जरूर बना लीजिएगा, ठीक है। ये जो तीर बनाई है इससे आपको ये पता रहेगा कि आपका प्राइस क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। और इधर लेफ्ट साइड में अगर आप तीर बनाओगे तो इसका मतलब आपका क्वांटिटी क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, ठीक है बाबू। दूसरा पॉइंट क्या है हमारा, व्हेन, देखिए, when price of commodity decrease, when price of commodity decrease, ठीक है बेटा। चलें देखो जरा, चलो ये वाला डायग्राम देखो। अच्छा ये किस, अ, क्वांटिटी किस तरफ शिफ्ट होगी, राइट या लेफ्ट? क्वांटिटी किस तरफ जाएगी, राइट या लेफ्ट? राइट ना, अभी तो आप लेफ्ट की तरफ क्वांटिटी लेके भाग रहे थे, अब क्वांटिटी की तरफ, राइट का मतलब बढ़ना, लेफ्ट का मतलब क्या हो गया, घटना। प्राइस ऊपर जा रहा है मतलब इंक्रीज हो रहा है, और प्राइस नीचे आएगा तो मतलब क्या हो गया आपका, डिक्रीज हो गया। ये दिमाग में सेव कर लो, ठीक है बेटा। ये हो गया वाई, ये हो गया आपका क्या, एक्स, ये क्या हो गया आपका जीरो। चलो हम यहाँ से लेते हैं बेटा, सामने देखिए। मान लीजिए पहले आपका प्राइस, अ, दस था, तो क्वांटिटी आपकी कम होगी कि नहीं होगी? ठीक है, तो क्वांटिटी आप मान लीजिए यहाँ पे है, क्वांटिटी आपकी यहाँ पे है, वही पुराना वाला। अब इस बार प्राइस थोड़ा सा क्या कर देते हैं, घटा देते हैं, यानी प्राइस पहले पी था, अब प्राइस क्या हो गया, पी वन हो गया। तो जब प्राइस पी था तो क्वांटिटी हमारी क्यू, क्यू थी। अब प्राइस हमारा क्या हो रहा है बेटा, बढ़ रहा है कि घट रहा है? घट रहा है, तो क्वांटिटी हमारी क्या हो जाएगी, बढ़ेगी ना। तो यानी हमने यहाँ पे क्या कर दिया, क्यू वन कर दिया। अब डायग्राम बना लो, ठीक है, बनाओ सभी लोग।
उल्टा बना दिया मैंने, पी को यहाँ पे बना दिया, ये, ये होगा, ये होगा, अरे यार ये, ये रहा, ये रहा, ठीक, डी डी, ठीक है भैया, बन गया। अच्छा, जो लोग मुझे देख के बना रहे थे उनका गलत हो गया होगा, अरे प्रभु। डी डी यानी डिमांड कर्व, ठीक। चलें आगे, चलिए बेटा अब देखिए, किसी ने पूछा लॉ ऑफ डिमांड क्या होता है, बता ले जाएंगे पूरा आंसर। लॉ ऑफ डिमांड अगर आता है तो ये दोनों ग्राफ आप लोग क्या करेंगे, बनाएंगे, पूरा बनाएंगे। When the price of quantity, when the price of the commodity increase, when the price of the commodity is decrease. Point clear हो गया बेटा। अब एक ऐसा क्वेश्चन जो कि इंपॉर्टेंट तो है ही है, आप उसे मोस्ट इंपॉर्टेंट भी कह सकते हो। इंपॉर्टेंट तो है लेकिन आप उसे क्या कह सकते हो, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है सर, आओ देख लेते हैं। ये रहा क्वेश्चन, देखिए ये जितने क्वेश्चन हैं सबका आंसर सेम है, ध्यान दीजिएगा। ये जितने भी क्वेश्चन हैं सबका आंसर क्या है बेटा, सेम है। क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन पहले समझो। कहता है why more of the goods is a purchase. हम, हम ज्यादा गुड्स क्यों खरीदते हैं, हम ज्यादा गुड्स क्यों खरीदते हैं जैसे ही उसका प्राइस क्या होता है, कम हो जाता है, है ना। तो हमको भी पता है इनवर्स रिलेशन चलता है सर, इसलिए। फिर कहता है, कहता है why does demand curve is downward. तो डाउनवर्ड मतलब क्या, इनवर्स के बारे में ही तो बोल रहा है। डाउनवर्ड के मतलब क्या बोल रहा है, इनवर्स रिलेशन ही तो बता रहा है, लिखाया है ना अभी अभी। फिर कहता है देखो आगे तो और खुल के बोल दे रहा है, कहता है why there is the inverse relation between the price of the commodity and its quantity demanded. बनाओ दो ठे डायग्राम, और फिर उसके बाद लास्ट देखो ये क्या कहता है, causes of law of demand. यानी सर एक बात बताओ, कौन से वो कारण है जिससे लॉ ऑफ डिमांड क्या करता है, इफेक्ट करता है? कौन से वो कारण है जिससे लॉ ऑफ डिमांड क्या करता है, इफेक्ट करता है? समझें बेटा, चलिए समझते हैं। तो इन सब का जो आंसर है, कॉमन आंसर है, वो ये रहा, ठीक है। इसका जो कॉमन आंसर है वो क्या है आपका, ये रहा। कहता है law of diminishing marginal utility. ये मार्जिनल यूटिलिटी आप लोगों को कुछ कुछ याद आ रही है? मार्जिनल यूटिलिटी क्या होता है कि जैसे सपोज करो, मैं आपको एक बात बताऊं, हमारे एक, अ, ब्रूनो साहब हैं, घर में एक पेट है हमारे, तो जब उनको हम खाना मम्मी देने जाती हैं तो खाना देने से पहले ही उनकी लार वार एकदम टपकने लगती है। खाना मतलब आप ये जानिए कि खाना अगले पाँच सेकंड बाद उनको मिलेगा, या मैं कहता हूँ अगले दस सेकंड बाद उनको मिलेगा, लेकिन मार एकदम पोंछ पोंछ लेके नाचने लगते हैं। यानी उनकी जो, अ, क्या कहते हैं, अ, सेटिस्फैक्शन है वाला, मतलब बस जल्दी से मिल जाए हमको, लार वार चूने लगती है। और जैसे ही वो पहली बाइट लेते हैं उसके बाद उनकी लार घटेगी कि बढ़ेगी? मतलब जो सेटिस्फैक्शन लेवल है वो बढ़ेगा कि घटेगा? घटेगा। यानी जैसे जैसे हम कंज्यूम करते रहते हैं वैसे वैसे हमारा जो सेटिस्फैक्शन लेवल होता है वो क्या होता रहता है, हाई होता रहता है। पॉइंट क्लियर हो गया इतना? इसी को हम, इसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, law of diminishing marginal utility. Sir इसका काम लॉ ऑफ डिमांड में क्या है, अभी कुछ देर में देखते हैं। उससे, उसके बाद अगला पॉइंट क्या है, रियल इनकम इफेक्ट। तो जब आप रियल इनकम इफेक्ट की बात करते हो बेटा, तो रियल इनकम इफेक्ट का मतलब होता है purchasing power of the consumer. क्या मतलब होता है आपका? Purchase, purchasing power of consumer, मतलब कंज्यूमर की परचेजिंग पावर भी आपके डिमांड को क्या करेगी, इफेक्ट करेगी। अगला पॉइंट है आपका क्या, सब्स्टिट्यूशनल इफेक्ट। सीधी सी बात है, जब आप सब्स्टिट्यूशनल इफेक्ट की बात करोगे तो वो भी आपके डिमांड को हिलाएगा कि नहीं हिलाएगा। और फिर लास्ट क्या है आपका, डिफरेंट यूज। अब आप कहोगे सर डिफरेंट यूज का मतलब क्या है, यानी एक प्रोडक्ट के अलग-अलग उपयोग, एक प्रोडक्ट के अलग-अलग उपयोग। एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए दूध, अब दूध का क्या-क्या बनता है, दूध का पनीर भी बनता है, कॉफी भी बनती है, चाय भी बनता है, मट्ठा भी बनता है, बटर भी बनता है, घी भी बनती है, दही भी बनती है।
और कुछ बचा? अच्छा, मिठाई में भी इस्तेमाल होता है। यानी अगर मिल्क का रेट बढ़ा तो ऑटोमेटिक बाकी चीजों का रेट बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? और बाकी चीजों का अगर रेट बढ़ा तो ऑटोमेटिक उसकी डिमांड पे प्रभाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? पड़ेगा ना। ठीक उसी प्रकार जब मिल्क का रेट आप डाउन कर दो तो अन्य चीजों का रेट भी ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, डाउन हो जाएगा, तो उसकी डिमांड ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी कि नहीं बढ़ जाएगी? अगर आप देखो, अगर आप सीजन जैसे दिवाली हो गई, होली हो गई, तो इन सब में अगर आप खोआ खरीदेंगे तो उस समय खोए का प्राइस ज्यादा रहता है। लेकिन अगर आप अभी खरीदो, जब भी कुछ नहीं है, फेस्टिवल कुछ नहीं है, उस समय खोए, खोए का रेट क्या रहता है, कम रहता है, है ना। तो ये भी तो प्रभाव पड़ेगा आपके डिमांड का, आएगा कि नहीं आएगा? तो अगर क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन आपने पढ़े हैं, जितने भी आपने क्वेश्चन पढ़े, कौन कौन से, why more of the goods is a purchase when price is a fall, why does, uh, demand curve is a downward sloping, there is the inverse relation between the price of the commodity and its quantity demanded, there are the causes of the law of demanded. तो इन सब का एक सिंगल आंसर है जिसका नाम क्या है आपका, ये रहा। समझ में आ गया बेटा जी? कोई दिक्कत तो नहीं है? अब इसको समझ लें, लिख लिया सबने, आओ समझते हैं। चलिए जल्दी से करिए। चलिए बेटा फिर वन बाई वन सारा हम लोग क्या करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। तो law of diminishing marginal utility, जैसे मैंने आपसे कहा कि जैसे जैसे आप कोई भी प्रोडक्ट क्या करेंगे, कंज्यूम करते जाएँगे, उसका जो सेटिस्फैक्शन लेवल है वो आपका क्या होता रहेगा, घटता रहेगा। लेकिन अगर आप एक बात बताइए, अगर हम उस प्रोडक्ट के प्राइस को अगर कम कर दें, अगर उस प्रोडक्ट के प्राइस को हम लोग क्या कर दें, कम कर दें, तो हमारी जो क्वांटिटी डिमांड है वो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी कि नहीं बढ़ जाएगी? हमारी जो क्वांटिटी डिमांड है ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। एग्जाम्पल के रूप में जैसे आप गोलगप्पे का एग्जाम्पल ले सकते हो, ले सकते हो कि भाई सीधी सी बात है, पहले आप दस रुपए का खाते थे छः, लेकिन जैसे ही आप मान लीजिए, अ, ये कहा जाए कि भैया आज के लिए ऑफर है, आज के लिए क्या है, ऑफर है, अब दस, दस का छः नहीं, पाँच का बारह, पाँच का छः या पाँच का, पाँच का छः, तो आप लोग क्या करोगे, ज़्यादा खाना शुरू कर दोगे कि नहीं कर दोगे? ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो law of diminishing marginal utility, यानी अगर आपका प्राइस घटेगा तो आप उसका क्वांटिटी क्या करेंगे, बढ़ाएँगे बढ़ाएँगे। ठीक उसी प्रकार जब आप रियल इनकम इफेक्ट की बात करेंगे तो रियल इनकम इफेक्ट का मतलब कि आपका जो परचेजिंग पावर है, आपका जो क्या है बेटा, परचेजिंग पावर है, ठीक है। तो अगर आपका परचेजिंग पावर इंक्रीज हो रहा है, परचेजिंग पावर मतलब आपका क्या हो रहा है बेटा, इनकम इंक्रीज हो रहा है। तो आप एक बात बताइए, इनकम इंक्रीज होने का मतलब ये है कि आपकी जो परचेजिंग पावर है वो भी बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई है?
और जैसे ही परचेजिंग पावर बढ़ गई तो आप डिमांड कम करेंगे कि ज़्यादा करेंगे? ऑटोमेटिक डिमांड कम कर, क्या करेंगे? ज़्यादा करेंगे। और अगर आपकी इनकम घटी तो आपका परचेजिंग पावर भी घटा, मतलब आपकी डिमांड भी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक उसी प्रकार जब हम सब्स्टिट्यूट इफेक्ट की बात करते हैं तो सब्स्टिट्यूट इफेक्ट के का मतलब क्या है कि एक प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ा तो दूसरे की क्वांटिटी क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। जैसे अगर हम कॉफ़ी, अगर हम टी के प्राइस को इंक्रीज करते हैं, अगर हम टी के प्राइस को क्या करते हैं बेटा? इंक्रीज करते हैं, तो इसका जो क्वांटिटी डिमांड है, इसका जो क्या है क्वांटिटी डिमांड है, ये तो घटेगा। लेकिन एक बात बताइए, अगर आप कॉफ़ी की बात करेंगे, अगर आप किसकी बात करेंगे? कॉफ़ी की बात करेंगे, तो कॉफ़ी का जो डिमांड है, क्वांटिटी डिमांड है, वो क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? क्यों? क्योंकि सर यहाँ पे क्वांटिटी डिमांड ऑफ कॉफ़ी या प्राइस ऑफ द कॉफ़ी वो क्या है? अनचेंज है। ठीक है, प्राइस क्या है इसका? अनचेंज है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया बेटा? और लास्ट क्या है आपका? डिफरेंट यूज। तो डिफरेंट यूज का मतलब क्या है? जैसे मैंने आपको मिल्क का एग्जाम्पल लिया था, तो मिल्क का अगर प्राइस बढ़ेगा तो ऑटोमेटिक अन्य चीज़ों का भी प्राइस क्या हो जाएगा, उससे रिलेटेड जितने प्रोडक्ट रहेंगे। समझ में आ गया ना? चलो फिर तो इन सब का सिंपल आंसर है। और मान लीजिए अगर इन सबको एक्सप्लेन करने को आ गया, मान लीजिए सिर्फ एक ही क्वेश्चन आया कि explain the real income effect, तो ये सब लिख लेंगे कि नहीं लिख लेंगे बेटा? लिख लेंगे ना। सब्स्टिट्यूशन में क्या लिखेंगे? सबसे पहले आप क्या लिखेंगे सब्स्टिट्यूट में? यही जो आपका कॉफ़ी और, अ, क्या कहते हैं टी वाला एग्जाम्पल पूरा लिख लीजिएगा। डिफरेंट यूज में मिल्क वाला एग्जाम्पल लिख लीजिएगा, हो जाएगा ना बेटा। चलिए फिर अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। और नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है? Exception of law of demand, यानी एग्जम्पशन, या फिर आप ये भी कह सकते हो कि सर कौन-कौन से ऐसे डिमांड हैं, कौन-कौन से ऐसे क्वांटिटी डिमांड है जहां पे हमारा लॉ ऑफ डिमांड वर्क नहीं करता है, जहां पे आपका लॉ ऑफ डिमांड क्या करता है बेटा? काम नहीं करता। सर ऐसे भी कोई प्रोडक्ट है क्या? हाँ बिल्कुल है। अब उन प्रोडक्ट में सबसे पहला या सबसे पहला जो एग्जम्पशन है वो है आपका बेटा, लिखेंगे article of, article of distinction, article of distinction. और आर्टिकल ऑफ डिस्टिंक्शन ये आपका चार भागों में बटा है। कितने भागों में बटा है? चार भागों में बटा है, जिनमें सबसे पहला आता है आपका सोशल डिस्टिंक्शन। जैसे कहते हैं ना कि कोई भी एक ऐसा प्रोडक्ट जो आपके रईसी को दिखाता है, समाज में आपके रईसी को दिखाता है। पहले क्या होता था, हाथी घोड़ा पालना रईसी की निशानी होती थी। आज क्या है, किसी के घर पे अगर थार खड़ी है, किसी के घर पे स्कॉर्पियो खड़ी है, एमजी खड़ी है, तो लोग कहेंगे अरे भैया अमीर आदमी है। किसी के हाथ में एप्पल फोन चल रहा है, अरे भैया अमीर आदमी है। होता है कि नहीं होता? कुछ लोग ऐसे होते हैं भैया, ऐसे फोटो भी ऐसे खींचेंगे मतलब एप्पल आए। होता है कि नहीं होता है? होता है। सेल्फी लेते हैं इमेज से, वो अपनी सेल्फी नहीं, मोबाइल की सेल्फी ले रहे हैं बल्कि। होता है कि नहीं होता है? होता है। तो इसका मतलब यहाँ पे लॉ ऑफ डिमांड नहीं चलता। प्राइस उन गुड्स की चाहे जितनी बढ़ती रहे, लोग उसकी डिमांड क्या करते रहेंगे? करते ही करते रहेंगे। ठीक है, तो सोशल लिख लीजिए। फिर उसके बाद अगला है आपका प्रेस्टिशियस गुड्स। प्रेस्टिशियस गुड्स बेटा डायमंड वायमंड हो गया। इसे शादी ब्याह में लोग खर्चा करते हैं कि नहीं करते हैं खूब अपनी इमेज बनाने के लिए। जैसे इलेक्शन होता है तो जितने भी नेता होता होते हैं मार गाड़िए गाड़ी की लाइन लगा देते हैं, है ना, खूब खूब चलता है। ठीक है, article of article of social distinction. ठीक है बेटा, तो ये आर्टिकल ऑफ डिस्टिंक्शन समझ में आ गया आप लोगों को। ठीक है, दूसरा है आपका क्या, दूसरा है आपका बेटा ग्रिफिन गुड्स। यहां पर आपका लॉ ऑफ डिमांड नहीं लगता। अगर आपको याद हो तो ग्रिफिन गुड्स के बारे में मैंने आपको अभी बता रखा था कुछ देर पहले। मतलब एक ऐसा गुड्स जो घटिया नहीं बहुत घटिया है। तो सोचो एक मिनट के लिए सोचो, अगर ग्रिफिन गुड्स का प्राइस बढ़ रहा है, मेरी बात सुनना, अगर ग्रिफिन गुड्स का प्राइस बढ़ रहा है तो बेटा नॉर्मल गुड्स का प्राइस उससे ज्यादा बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? अगर ग्रिफिन गुड्स का प्राइस बढ़ रहा है तो इसका मतलब नॉर्मल गुड्स का भी प्राइस बढ़ेगा। तो अगर हम नॉर्मल नहीं खरीद पा रहे हैं तो क्या हमें ग्रिफिन खरीदना पड़ेगा कि नहीं खरीदना पड़ेगा? तो हमारी क्वांटिटी डिमांड ग्रिफिन गुड्स को लेकर क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी कि नहीं बढ़ जाएगी? सही है कि नहीं है बेटा, समझ में आ गया? तो ग्रिफिन मतलब क्या कि जो प्रोडक्ट जो आपका बहुत घटिया है, अगर उसका प्राइस बढ़ रहा है तो मतलब नॉर्मल का तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, बढ़ेगा ही बढ़ेगा। फिर अगला देखिए, अगला है आपका when, when a consumer जज, when a consumer जज quality of a commodity, quality of a commodity by its price, by its price. ये देखिए, when the consumer quality, when the consumer judge the quality of the commodity by its price. कुछ लोगों के दिमाग में एक कीड़ा रहता है कि भैया जिसका दाम ज़्यादा है उसकी क्वालिटी अच्छी होगी, वो बहुत अच्छा होगा। एक एग्जाम्पल हम आपको देते हैं। एक बार हमारे भतीजे ने हमसे कहा कि भैया, अ, चाचा हमको वो किंडर जॉय खाना है। मैंने कहा अच्छी बात है, किंडर जॉय है खाओ, मना कौन कर रहा है, चाचा दिलाओ तब ना खाएं। हम कहे ठीक है। तो जब हमने उसको खरीदा, एक पचास रुपए का मिला मुझे, एक कितने का मिला, पचास। और मुझे ऐसा लगता है पचास रुपए में आप नॉर्मल किसी होटल में जाके पेट भी भर सकते हैं, अपने इंडिया में है ऐसा। इतना बड़ा था, इतना बड़ा था, इतनी सी चॉकलेट थी। मैंने कहा भैया इससे बढ़िया तो डेयरी मिल्क ले ले होते, और ना ले होता चला तो हम कुछ और खवाए दिए। मतलब आप ये सोचिए, बड़ जितने भी, अ, लोग कहते हैं ना कि sir I am belong from the upper category, I am belong from the upper class of the category, तो वो लोग इस तीसरे कॉन्सेप्ट को बहुत प्रेफर करते हैं, जिसका दाम अच्छा उसका क्वालिटी भी क्या आपका अच्छा। तो यहाँ पे भी आपका लॉ ऑफ डिमांड क्या करता है बेटा, वर्क नहीं करता। मतलब अगर उनका प्राइस घटाए गए, घटेंगे तो लोग यही सोचेंगे है मजादार नहीं है, खराब है ये, ये को-, ये आपका प्रोडक्ट क्या है, खराब है, नहीं खरीदेंगे। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। फिर अगला पॉइंट देखिए, पहला आर्टिकल समझ में आया, दूसरा ग्रिफिन समझ में आया, तीसरा when the consumer जज the quality of the commodity by the price. एक तीसरा देखिए, तीसरा रीजन देखिए, तीसरा रीजन, अ, सॉरी चौथा रीजन है आपका fashion, fashion, fashion of related goods, fashion of related goods. जरा बताइए, जिसका फैशन रहेगा बेटा, जिसका क्या रहेगा, फैशन रहेगा, उसका क्वांटिटी डिमांड ऑटोमेटिक क्या करेगा, बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? मतलब उस पे प्राइस पे कोई इफेक्ट पड़ेगा क्या? प्राइस पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा भाई, फैशन है, फैशन में चल रहा है, नहीं तो लोग कॉपी कॉपी खरीदना शुरू करेंगे। होता है कि नहीं होता? अपने इंडिया में सब कुछ होता है। फिर उसके बाद अगला पॉइंट है आपका fear of shortage. Fear of shortage का मतलब कि सर भविष्य में ये कम हो सकता है। तो अगर फियर ऑफ शॉर्टेज की बात करेंगे और अगर आपको लगे कि सर भविष्य में कम हो सकता है तो उसको आज ही खरीद लो। हमारे देश में ऐसा होता है कि नहीं होता है? होता है। एक बार की बात है, मुझे याद है, अच्छे से याद है, एक बार सुल्तानपुर में एक अफवाह चली थी कि भैया नमक खत्म हो गया है।
हाँ 2016 की। मम्मी ने हम हमको फ़ोन किया, नहीं नहीं 16 नहीं बेटा, है, मैं कोचिंग से पढ़ा के निकल रहा था क्योंकि मैंने पढ़ाना स्टार्ट ही 18 से किया था, तो 18 या 19 की बात है, 16 में नहीं, चलो जो भी है, चलो जो भी बात है। तो, अ, मम्मी ने फ़ोन किया कि भैया ज़रा 5 पैकेट वो ले लेना, नमक ले लेना। मैंने कहा 5 पैकेट, अरे क्या, अ, सतुआ तुआ बनेगा क्या नमक का, 5 पैकेट कौन खरीदता है, महीने भर में एक पैकेट या 1.5 पैकेट सबके घर का कंजम्पशन है। मैंने कहा 5 पैकेट, पता चला अरे अब 3 महीने तक नहीं आएगा। तो मैंने कहा 3 महीने के हिसाब से 3 पैकेट तो होता है। तो यानी मम्मी के मन में क्या था आपका, फियर ऑफ शॉर्टेज था। तो इस कंडीशन में भी क्या होता है बेटा कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट को क्या कर लेते हैं, बाय कर लेते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद एक पॉइंट और है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है आपका क्या, नेसेसरी गुड्स, ठीक है, नेसेसिटी गुड्स। इसमें भी अब अगर डॉक्टर ने कहा कि भैया ये दवाई लेनी है और वो दवाई आपकी एक दवाई 10,000 की है, लोगे कि नहीं लोगे? लेना पड़ेगा भैया। तो जीवन रक्षक चीज़ें जितनी भी हैं आपकी, या जो आपके डे टू डे वाली चीज़ें हैं, वो प्राइस उसका बढ़ेगा भी तो भी आपको क्या करना पड़ेगा, लेना ही लेना पड़ेगा। जैसे गैस का एग्जाम्पल अगर हम देखें, गैस 1200-1300 रुपए की हो गई थी तो भी लोग ले रहे थे, ले रहे थे कि नहीं ले रहे थे? सब्जी का दाम भी ज़्यादा बढ़ जाता है तो भी लेना ही लेना पड़ता है। दाल चावल गेहूं, मुझे याद है लॉकडाउन में आ, आ, 5 लीटर तेल का दाम 1300 रुपया हुआ था, उस समय भी हमने लिया था। आज 5 लीटर तेल का दाम शायद 800 रुपया है, आज भी ले रहे हैं। तो ये जो प्रोडक्ट है, सीधी सी बात है, नेसेसरी गुड्स जितने भी हैं इसमें आपका लॉ ऑफ डिमांड अप्लीकेबल नहीं होता है। तो कितने प्रोडक्ट पे लॉ ऑफ डिमांड अप्लीकेबल नहीं होता? पहला क्या है, आर्टिकल ऑफ डिस्टिंक्शन, मतलब जो आपके प्रेस्टीज को दिखाते हैं, जो आपके भौकाल को दिखाते हैं, भौकाल जिसे कह सकते हो आप। दूसरा क्या है, ग्रिफिन गुड्स पे। तीसरा क्या है कि दिमाग में आप डाल लो कि प्राइस ज़्यादा है तो क्वांटिटी ज़्यादा अच्छी होगी। और फिर उसके बाद अगला क्या है कि सर फैशन है तो चल ही रहा है, फैशन है तो क्या हो रहा है, चल रहा है। और फिर फियर ऑफ शॉर्टेज, और लास्ट क्या है आपका, नेसेसिटी ऑफ गुड्स। समझ में आ गया बेटा? चलिए फिर अब नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे सभी लोग आप। अब देखिए जब हम नेक्स्ट हेडिंग की बात करते हैं तो नेक्स्ट हेडिंग देखिए आपकी क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कहता क्या है आपका कि movement along the demand curve. ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Movement along a demand curve, shift in the demand curve, या इसे आप कहते हो change in the quantity and change in the demand. अब एक चीज जानिए कि mod, uh, movement along the demand curve और चेंज इन द क्वांटिटी ये एक ही है।
Shift in the demand curve या चेंज इन द डिमांड, ये आपका क्या है, एक ही है। पॉइंट क्लियर हो गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको दो तीन चार पाँच जितने स्टार देना चाहो आप इसे क्या कर सकते हो, दे सकते हो। बात क्लियर हो गई बेटा। तो इनके डिफरेंस को हमें क्या करना है, समझना है। इनके डिफरेंस को हमें क्या करना है, समझना है। तो आइए फिर जल्दी से इसके लिए इसको समझ लेते हैं, फिर आगे देखेंगे बेटा। <clears throat> तो यहाँ पे movement along a demand curve और चेंज इन द क्वांटिटी, ये एक ही में जाएगा आपका। लिखिए जरा सभी लोग, चेंज इन। बचपन में एक कहावत हमने सुनी थी, जब भी, भी कोई आपके अच्छे के लिए बात करता है तो वो आपका सबसे बड़ा दुश्मन होता है, और अगर आपके कोई बुराई की बात करे, अरे you are my best friend, ठीक है, तो कृपया करके ऐसी नौबत पे मत चलिए। अगर कोई आपको कह रहा है कि बेटा पढ़ लो तो मतलब अच्छा ही है, ठीक है। चलिए बेटा आइए देखते हैं। तो movement along the demand curve, इसमें क्या है बेटा, लिखेंगे it, it occur due to change in on price, on price of a commodity, on price of the commodity. और यहाँ पे देखिए ऑन प्राइस ऑफ कमोडिटी का मतलब क्या है कि यहाँ पे जो आपके अदर फैक्टर हैं वो अदर फैक्टर आपके क्या रहेंगे बेटा, कांस्टेंट रहेंगे। दूसरा पॉइंट भी यहीं पे लिख लीजिएगा, other factor, other factor remain constant, other factor remain constant. Clear हो गया, ये दो डिफरेंस समझ में आ गया, ठीक है। अच्छा, शिफ्टिंग ऑफ डिमांड कर्व या चेंज इन द डिमांड में क्या होगा, it occur, It occur due to change of other factor, due to change of other factor. अब अदर फैक्टर के बारे में तो सबको पता है ना, price of related goods, income, unequal, uh, income के बाद fashion and trade, future expectation, ये आ जाएगा सारा ना। तो इसका मतलब यहाँ पर आपका ऑन प्राइस क्या रहेगा, चेंज होगा या कांस्टेंट रहेगा? आपका ऑन प्राइस क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, यानी प्रोडक्ट का ऑन प्राइस क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। भाई यहाँ पर जब अदर फैक्टर कांस्टेंट है तो ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा बेटा आपका, ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे price, price of on commodity, price of on commodity remain constant, remain constant. बताइए ये दो पॉइंट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ये दो पॉइंट समझ में आ गया। तो, अ, movement along the demand curve या चेंज इन अ क्वांटिटी, इसमें क्या आएगा कि सर इसमें ऑन फैक्टर की वजह से आपका डिमांड क्या हो रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है, और इसमें अदर फैक्टर आपके रिमेन कांस्टेंट हैं। लेकिन अगर आप चेंज इन डिमांड की बात करेंगे तो वहाँ पे अदर फैक्टर आपका प्राइमरी रोल अदा करेगा, यानी अदर फैक्टर के कारण आपका डिमांड इधर से उधर होगा, और on price of the goods आपका क्या रहेगा, सेम रहेगा। क्लियर हो गया? ये दो डिफरेंस समझ में आ गए। आइए कुछ और डिफरेंस देखते हैं। देखिए ध्यान से समझिए, यहाँ पे समझिए, यहाँ पे पहले वाले में देखिए ऑन प्राइस क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा कि जो अदर फैक्टर क्या हो रहे हैं वो चेंज कर रहे हैं। यहाँ पे अदर फैक्टर क्या है, कांस्टेंट है, और यहाँ पे ऑन प्राइस आपका क्या हो रहा है, कांस्टेंट है। इनवर्स चल रहा है कि नहीं चल रहा है, इनवर्स चल रहा है। आगे देखेंगे, अब अगला डिफरेंस देखेंगे। It has two aspect, it has two aspect, यानी इसकी दो मान्यता है। पहला है बेटा आपकी extension of demand, extension of demand, और दूसरी है आपकी कंस्ट्रक्शन ऑफ डिमांड।
Extension of demand और दूसरी क्या है आपकी? Construction of demand. अच्छा एक बात बताइए, एक्सटेंशन ऑफ डिमांड का मतलब क्या है कि डिमांड आपकी बढ़ रही है ना, तो प्राइस आपका क्या हो रहा होगा? घट रहा होगा। और कंस्ट्रक्शन में क्या होगा? कंस्ट्रक्शन में क्या होगा कि प्राइस आपका बढ़ रहा होगा, डिमांड क्या हो रही होगी आपकी? घट रही होगी ना, पक्का ना? अच्छा इसमें देखिए क्या है, it has also two aspect, two aspect. पहला है आपका increase in demand, increase in demand, और दूसरा है आपका क्या? Decrease in demand. Increase in demand और दूसरा क्या है आपका? Decrease in demand. बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक, चलो आगे देखेंगे। तो ये हो गया आपका तीसरा पॉइंट। अब चौथा पॉइंट है आपका टेबल। अब डिफरेंस क्रिएट करना है आपको ना, तो आप यहाँ पे टेबल भी बना सकते हैं। तो टेबल किसकी बनाएंगे? एक्सटेंशन की, और दूसरी किसकी? कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन की। क्लियर हो गया? तो सबसे पहले किसकी बना दें? एक्सटेंशन की। तो एक्सटेंशन की जब आप बात करोगे, जब आप किसकी बात करोगे? एक्सटेंशन की अभी जब बात करोगे आप, तो अभी इसमें क्या होगा कि आपका जो प्राइस है वो प्राइस आपका क्या होगा? प्राइस क्या होगा? आपको डिमांड क्या करनी है आपकी? बढ़ानी है ना, तो प्राइस आपको क्या करना पड़ेगा? कम करना पड़ेगा। यानी पहले दस, फिर पाँच, फिर क्वांटिटी की जब आप बात करोगे तो क्वांटिटी पहले क्या हो जाएगी आपकी? पाँच, और फिर क्या हो जाएगी आपकी? दस। समझ में आ गया बाबू? अब उसी के अपोजिट अगर आप कंस्ट्रक्शन की बात करेंगे तो इसमें जो आपका प्राइस हो जाएगा वो प्राइस आपका क्या होगा? पहले पाँच और फिर क्या हो जाएगा? दस। और यहाँ पे जब आप क्वांटिटी की बात करोगे तो क्वांटिटी आपकी यहाँ पे क्या हो रही है? घट रही है ना, तो पहले क्या थी? पहले दस और फिर क्या हो जाएगी? पाँच। समझ में आ गया डिफरेंस? ये ये वाला डिफरेंस समझ में आ गया बाबू? चले आगे, आइए आगे देखते हैं। अब इसमें आपको क्या बनाना पड़ेगा? एक इंक्रीज वाला बनाना पड़ेगा और किसका बनाना पड़ेगा? एक डिक्रीज वाला बनाना पड़ेगा। एक इंक्रीज बनाना पड़ेगा और दूसरा क्या? डिक्रीज वाला। लेकिन प्राइस क्या रखनी है? चेंज या कांस्टेंट? कांस्टेंट रखनी है या चेंज करनी है? कांस्टेंट रखनी है। क्या रखनी है? कांस्टेंट रखनी है, मतलब अनचेंज रखनी है। जब आप इंक्रीज की बात करोगे, जब आप किसकी बात करोगे, इंक्रीज की बात करोगे, या जब आप किसकी बात करोगे, डिक्रीज की बात करोगे। ठीक है, देखो ज़रा यहाँ पे ये हो गया प्राइस, ये हो गया क्वांटिटी, ये हो गया प्राइस, ये हो गया क्या, क्वांटिटी। ठीक है, तो प्राइस की अगर आप बात करोगे तो प्राइस में आपका यहाँ पे देखिए पहले भी दस था, अभी भी क्या है, दस ही है, लेकिन पहले क्वांटिटी हमारी पाँच थी, अब क्या हो गई, दस हो गई। ठीक है, डिक्रीज की बात करेंगे तो प्राइस पहले भी दस था, अभी भी क्या है, दस है। तो पहले क्वांटिटी दस थी, अब क्वांटिटी क्या हो गई, पाँच हो गई। बताइए कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो ये डिफरेंस समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब ये तो बन गया टेबल। अब टेबल के बाद एक और डिफरेंस है, ग्राफ। टेबल के बाद एक और डिफरेंस है, वो क्या है आपका, ग्राफ। आइए वो भी बना लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले जब आप ग्राफ की बात करोगे तो ग्राफ में सबसे पहले कौन सा बनाएं, इंक्रीज। सबसे पहले कौन सा बनाएं, एक्सटेंशन वाला। चलिए एक्सटेंशन वाला बनाते हैं, एक्सटेंशन ऑफ डिमांड। ये आठ नंबर का सवाल आ सकता है, याद रखे रहिएगा। जितना अनसीरियस होके आप लोग पढ़ रहे हैं, याद रखे रहिएगा, आठ नंबर का सवाल आ सकता है इसमें से। और फिर कहोगे कि सर हाय हाय हो गया मेरा साथ, मोए मोए हो गया। ठीक है, हाँ, फिर मोए मोए होगा। तो एक्सटेंशन में प्राइस आपका क्या रखना है, बढ़ाना घटाना है। यानी मान लीजिए पहले हम पी पे थे, पहले हम किस पे थे, पी पे, तो हमारी इनिशियल स्टेज पी थी, तो हम क्वांटिटी क्यू पे रखते थे। ठीक है, अब हमारा प्राइस क्या हो गया, घट गया, तो हमारी क्वांटिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। प्राइस हमारा क्या हो गया, कम हो गया, तो क्वांटिटी हमारी क्या हो गई, बढ़ गई, यानी क्या हो गई, क्यू वन हो गई। और प्राइस पी से क्या हो गया आपका, पी वन हो गया। पॉइंट क्लियर? और ये रहा आपका लाइन। क्लियर? अब किसकी बात करेंगे, ये तो हो गया किसका, एक्सटेंशन का। अब दूसरा किसका करें, कॉन्ट्रैक्शन का करते हैं। ठीक है, दूसरा किसका करते हैं, कॉन्ट्रैक्शन का। यही इसी के नीचे बना लेते हैं। दूसरा क्या है आपका, कॉन्स्ट्रक्शन, कॉन्स्ट्रक्शन ऑफ डिमांड।
ध्यान दीजिए, ये हो गया आपका y, ये हो गया आपका क्या x, ये हो गया आपका क्या ज़ीरो। इसमें आपका प्राइस क्या करना है, बढ़ाना है कि घटाना है? इसमें प्राइस आपको क्या करना है, घटाना है, सॉरी बढ़ाना है। यानी पहले आप इस पॉइंट पे थे P, तो आप डिमांड करते थे ये, ठीक है। अब आपने प्राइस बढ़ा दिया तो आपका क्वांटिटी भी क्या हो जाएगा, घट गया। क्वांटिटी भी क्या हो गया, घट गया। ये लीजिए, ठीक है। एरो जब आप देखेंगे आपको लगेगा भले सेम है, लेकिन जो डिफ्रेंसिएशन है वो एरो से है, इसीलिए मैं एरो भी बना रहा हूं। आप अगर एरो देखेंगे तो यहाँ पे एरो आपका डाउनवर्ड प्राइस में जा रहा है और यहाँ पे एरो आपका अपवर्ड में जा रहा है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपका जो क्वांटिटी है वो राइट की तरफ भाग रही है, यहाँ पे आप देखेंगे तो क्वांटिटी आपकी लेफ्ट की तरफ भाग रही है। अब बताइए एक है कि अलग अलग है? अब अलग अलग है ना बेटा, तो आप ध्यान से समझो तब जाके ये चीज़ें समझ में आएंगी, वरना कहोगे कि सर एक ही तो है। एक ही नहीं है बाबू, अलग अलग है। ये हो गया डीडी मतलब डिमांड कर्व, ठीक है, नोट डाउन करेंगे। तो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन में आपका जो क्वांटिटी है वो क्या हो गया आपका, और घट गया, ठीक है, क्योंकि प्राइस के बढ़ने की वजह से। बात क्लियर हो गई, कोई समस्या तो नहीं? अब दूसरे पॉइंट की बात करते हैं, और दूसरा आपका क्या था कि सर जहां पे हमारा प्राइस सेम रहेगा लेकिन हमारी डिमांड इंक्रीज होगी, प्राइस सेम रहेगा लेकिन हमारी डिमांड क्या हो जाएगी, घट जाएगी। किसकी वजह से? अदर फैक्टर की वजह से। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका क्या रहेगा, increase in demand, increase in demand, bracket में लिख लीजिएगा प्राइस सेम, ठीक है। ये हो गया आपका y, ये हो गया आपका क्या, ये हो गया आपका x, ये हो गया ज़ीरो। तो प्राइस आपकी क्या है बाबू, सेम है। प्राइस अगर सेम है तो एक स्ट्रेट लाइन होगी ना। पहले आप क्वांटिटी डिमांड यहाँ पे करते थे, यहाँ पे, फिर दूसरे किसी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ा, लेकिन हमने अपनी क्वांटिटी क्या कर दी, बढ़ा दी, ठीक है। तो अब डिमांड हमारा क्या हो जाएगा, इधर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो इंक्रीजिंग होगा वो देखिए ज़रा, ये देखिए क्वांटिटी डिमांड इंक्रीज हुआ कि नहीं हुआ, क्वांटिटी डिमांड इंक्रीज हुआ कि नहीं हुआ बेटा? तो राइट अगर शिफ्ट हो रहा है, इधर शिफ्ट हो रहा है, राइट शिफ्ट हो रहा है, तो इसका मतलब इंक्रीज हो रहा है। और सर अगर मान लो लेफ्ट शिफ्ट हो जाए ये डिमांड हमारा, तो इसका मतलब आपका क्वांटिटी डिमांड क्या हो गया, घट गया। यानी यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, डिक्रीज, डिक्रीज इन डिमांड। और आपका प्राइस क्या रहेगा बाबू, सेम रहेगा, ठीक है। ये हो गया वाई, ये हो गया आपका क्या, एक्स। प्राइस क्या है, सेम। पहले आप डिमांड करते थे, ठीक है, तो ये आप किस तरफ घूम रहे हो, आप लेफ्ट की तरफ, ठीक है। ये डी, ये डी, अब आप किधर पहुँच गए, डी वन पे। ये हो गया क्या, डी वन पे। पहले आप यहाँ पे डी था, अब यहाँ पे डी था, ये किस पे हो गए, डी वन पे, ये हो गए किस पे, डी वन पे, ठीक है। समझ में आ गया ना, नोट डाउन करेंगे जल्दी से, ठीक है। क्लियर? ग्राफ में कोई समस्या तो नहीं किसी को? चले आगे। तो देखो, जब आप इंक्रीज इन डिमांड की बात करोगे तो आपका जो डिमांड कर्व है वो किसकी तरफ जाएगा, राइट वर्ड की तरफ जाएगा। और अगर आप डिक्रीज की बात करोगे तो ये किस तरफ जाएगा, आपका लेफ्ट की तरफ जाएगा। इसका मतलब एक डिफरेंस और क्रिएट हो गया, और वो क्या है आपका, ध्यान से देखेंगे, और वो है आपका क्या, छठवां पॉइंट है, देखेंगे जरा, लास्ट है आपका, there is upward, there is upward and downward There was upward and downward movement in demand, in demand. और यहाँ पे क्या होगा बेटा, there is leftward, leftward and rightward. ये कैसे हो गया? काम करो, जितने लोगों ने कहा। तो ये है आपका लास्ट वाला पॉइंट, एक बार फिर से देख लीजिए। लास्ट वाला पॉइंट क्या है आपका कि there is the upward and downward movement in the demand. और फिर अगर आप इसकी बात करोगे तो इसमें क्या लिखा है कि there is the leftward and rightward, rightward movement in the demand. Point clear हो गया बेटा। चलिए एक लास्ट टॉपिक है आपका जिसे हम नाम देते हैं आपका क्या कि क्रॉस प्राइस इफेक्ट। जब आप क्रॉस प्राइस इफेक्ट की बात करते हैं तो क्रॉस प्राइस इफेक्ट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है price of the related goods. Bracket में लिख लीजिएगा प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स, ठीक है। और प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स, मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग इसके बारे में अभी कुछ देर पहले पढ़े थे, जिसमें आपने दो पॉइंट पढ़ा था कि एक आपका सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट होता है और एक आपका क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट होता है। एक आपका सब्स्टिट्यूट होता है और एक आपका क्या आता है, कॉम्प्लीमेंट्री। मान लीजिए यही क्वेश्चन आ गया कि explain the cross price effect, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, आप सबसे पहले सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट, ठीक है, इसके बारे में आप लिखेंगे, ठीक है, किसके बारे में, सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट के बारे में लिखेंगे, एग्जाम्पल लिखेंगे, एग्जाम्पल के बाद फिर क्या लिखेंगे आप, डायग्राम बनाएँगे। और सिर्फ सब्स्टिट्यूट बनाकर ही आपका काम नहीं बनेगा, बल्कि इसके, इसके बाद आपको क्या लिखना पड़ेगा, कॉम्प्लीमेंट्री वाला भी लिखना पड़ेगा। क्या होता है, एग्जाम्पल क्या होता है और उसका आपका क्या होता है, डायग्राम क्या होता है। बात समझ में आ गई? जब आप इतना लिखेंगे तब जाके आपका क्रॉस प्राइस इफेक्ट का आंसर आपका क्या माना जाएगा, ओके माना जाएगा, कंप्लीट माना जाएगा। तो हमने आपको क्या बता दिया है, मीनिंग बता दिया है कि नहीं बता दिया है, एग्जाम्पल भी बता दिया है कि नहीं बता दिया, डायग्राम बाकी है, इसमें भी मीनिंग बता रखा है, एग्जाम्पल भी बता रखा है, डायग्राम बाकी है। बस डायग्राम के बारे में चर्चा करेंगे और आपका ये क्लास यहीं पे क्या करेंगे, समाप्त करेंगे। ठीक है, तो जब आप किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस, अच्छा एक बात बताइए, जब आप सब्स्टिट्यूट की बात करते थे तो सब्स्टिट्यूट में जो प्रोडक्ट रहता था, जैसे मान लीजिए हम एग्जाम्पल से लेके चलते हैं, तो सबसे पहले किसको लेके चलेंगे, सब्स्टिट्यूट। और आपका फेमस एग्जाम्पल क्या आपका, tea and coffee, tea and coffee. ठीक है भैया, पहले ये हो गया टी, टी का प्राइस, ये हो गया आपका क्या, कॉफ़ी का प्राइस। ठीक है, ये हो गया टी का क्वांटिटी डिमांड और ये हो गया आपका, सॉरी, टी का क्वांटिटी डिमांड और ये हो गया आपका क्या, कॉफ़ी का क्वांटिटी डिमांड। बात समझ में आ गई इतना? पहले टी का प्राइस दस था, कॉफ़ी का प्राइस भी कितना था, दस था। हम टी को मान लीजिए दो डिमांड करते थे, टी का कितना डिमांड करते थे, दो का डिमांड करते थे। कॉफ़ी का भी डिमांड कितना करते थे हम, दो करते थे। लेकिन जैसे ही टी का प्राइस बढ़ा, कितना हो गया, टी का प्राइस बढ़ा, लेकिन अभी भी कॉफ़ी का प्राइस क्या है, सेम है। तो इसका मतलब ये है कि जो टी के कंज्यूमर हैं वो किसकी तरफ भाग के चले जाएंगे, कॉफ़ी। मतलब ये तो दो तो ऑर्डर होता ही था, साथ ही साथ एक और ऑर्डर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें से टीम की डिमांड घटी ना, तो अगर टी की डिमांड घटी तो वो कॉफी की तरफ शिफ्ट हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? तो देखो कॉफी की डिमांड अब कितनी हो गई, तीन हो गई, पहले कितनी थी, दो थी। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब इसी को हम लोग कैसे बनाएंगे, डायग्राम के माध्यम से बनाएंगे। बात क्लियर हो गई बेटा? तो यहां पे लिखिए जरा, when tea price increase, इसमें दो केस समझेंगे, when tea price increase and quantity demand Quantity demand of coffee, quantity demand of coffee increase, quantity demand of coffee increase. बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? चले आगे। तो अब देखिए डायग्राम देखिए, तो यहाँ पे डायग्राम किसका बनाएंगे, टी का या कॉफी का? यहाँ पे डायग्राम हम बनाएंगे बेटा कॉफी का, क्योंकि कॉफी का चेंज हुआ है ना, टी का भी तो चेंज हुआ है, लेकिन आप सब्स्टिट्यूट को देख रहे हो, आप किसको देख रहे हो? सब्स्टिट्यूट। तो टी का सब्स्टिट्यूट क्या था आपका? कॉफी। तो हम लोग डायग्राम भी किसका बनाएंगे? कॉफी का ही बनाएंगे। क्लियर हो गया बाबू? चलो, ये हो गया आपका क्या, वाई, ये क्या हो गया आपका एक्स। ठीक है, मेरी लाइन थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी है, आप लोग अपना सही करिएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे price of coffee, price of coffee and quantity of coffee, quantity of coffee. ठीक है, तो प्राइस ऑफ कॉफ़ी क्या है, रिमेन कांस्टेंट है, इसमें तो कोई चेंज नहीं है ना। पहले जब क्वांटिटी हमारी थी, मान लीजिए पहले हम लोग जो डिमांड करते थे वो इस लेवल पे डिमांड करते थे, जो मैं अभी पहला कट कर रहा हूँ, इस लेवल पे डिमांड करते थे। ठीक है, ये वाला लेवल, ये वाला लेवल। अब प्राइस सेम है, टी का प्राइस बढ़ा तो क्वांटिटी आप, आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा कि घट जाएगा? डिमांड बढ़ जाएगा ना। तो डिमांड अगर बढ़ा तो मतलब यहाँ पे कोई कट आएगा, मान लीजिए आप इसको ले लीजिए, ये यहाँ पे, ठीक है, अब इसको, ठीक है, तो पहले हम डी पे थे, अब किस पे शिफ्ट हो गए, डी वन, डी वन पे चले गए। तो यानी हमारा यहाँ पे क्या हो गया, राइट वर्ड जा रहा है कि नहीं हो रहा है, हमारा क्या हो रहा है, राइट वर्ड जा रहा है। ठीक है, तो ये जो राइट वर्ड है, ध्यान से देखना, ये जो राइट वर्ड है ये क्या इंडिकेट करता है कि sir when tea price is increase, quantity demand of the coffee is increase. Clear हो गया। अब एक दूसरा पॉइंट, अगर मान लीजिए हम लेफ्ट की तरफ शिफ्ट हो गए, हम किसकी तरफ शिफ्ट हो गए? अब बताइए एक बात, अगर हम लेफ्ट की तरफ शिफ्ट हो गए मतलब टी का प्राइस घट गया और कॉफ़ी का प्राइस वही है, तो जो कॉफ़ी के कस्टमर हैं वो भाग के किसकी तरफ भाग जाएंगे? टी की तरफ चले जाएंगे कि नहीं चले जाएंगे? यानी इस बार आप देखिए यहाँ पे, तो ये हो गया आपका क्या, डी टू। लाइन आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, मेरी लाइन ठीक नहीं बन रही है, ठीक है। ये क्या हो गया आपका डी टू, डी टू। तो डी टू क्या इंडिकेट कर रहा है बेटा? डी टू इंडिकेट कर रहा है when price of tea, price of tea decrease, when price of tea decrease and quantity demand, quantity demand of coffee decrease, quantity demand of coffee decrease। और ये था आपका डी वन। बताइए क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? कोई समस्या तो नहीं इसमें? चले आगे, चलिए फिर आप इसको अलग-अलग डायग्राम के माध्यम से बना सकते हो। अगर आपको याद हो तो हमने अलग डायग्राम बना रखा है ऑलरेडी, अलग बना रखा है, हमने एक साथ बना दिया इसको, समझ में आ गया? तो अगर आप लेफ्ट की तरफ भाग रहे हो, देखो एरो पकड़ो ना, एरो लेकर चलो, देखो ये वाला एरो इधर की तरफ चलेगा, ये डी, डी टू वाला है। क्लियर हो गया बाबू? चलो अब आगे चलते हैं और लास्ट क्या है आपका, कॉम्प्लीमेंट्री। देखो जब आप कॉम्प्लीमेंट्री के साथ चले थे तो कॉम्प्लीमेंट्री में, कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या था आपका, ये बताइए। कॉम्प्लीमेंट्री में टुगेदर चलता था, कॉम्प्लीमेंट्री में आपका क्या चलता था, टुगेदर चलता था, सही है ना, सही है। यानी आपका किसी का प्राइस बढ़ेगा तो उसका उससे रिलेटेड जो गुड्स रहेंगे उसका प्राइस क्या हो जाएगा, उसका डिमांड क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा ना, है ना। और अगर उसका दूसरे वाले का प्राइस घटा तो उसका डिमांड भी क्या हो जाएगा। तो बेटा क्या यही डायग्राम सेम नहीं बनेगा? क्या यही डायग्राम सेम नहीं बनेगा? हा? इसके लिए क्या अलग से डायग्राम बनाए या इसी में काम चलेगा? इसी में हो जाएगा ना। समझ गए कि नहीं समझ गए? ठीक है, चलिए अब एक लास्ट हेडिंग सभी लोग लिखेंगे, एक लास्ट हेडिंग सभी लोग लिखेंगे, रिलेशन बिटवीन, एक मिनट।
एक लास्ट हेडिंग लिखेंगे, relation between income and demand, relationship between income and demand. अच्छा मेरी बात बताइए, एक बात बताइए आप लोग, जब आप relation of income and demand की बात करेंगे तो इनकम का मतलब परचेजिंग पावर, और जब आप परचेजिंग पावर चेक करेंगे तो गुड्स को लेकर ही तो चेक करेंगे। और गुड्स के बारे में मैंने आपको क्या बताया था, कितने तरीके के गुड्स होते हैं? दो, एक होता है आपका क्या, नॉर्मल, और एक होता है आपका क्या, इंफीरियर गुड्स। एक होता है नॉर्मल और एक क्या होता है आपका, इंफीरियर गुड्स। बताइए बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? जब जैसे ही आपकी इनकम बढ़ेगी, आपके नॉर्मल गुड्स की, आपके नॉर्मल गुड्स की जो डिमांड है वो भी बढ़ जाएगी कि नहीं बढ़ जाएगी? और जैसे ही आपकी इनकम यहाँ पे बढ़ी, आपकी इंफीरियर गुड्स की जो डिमांड है वो क्या हो जाएगी, घट जाएगी कि नहीं घट जाएगी? घट जाएगी। ठीक उसी प्रकार अगर यहाँ पर आपकी इनकम घटती है तो आपके नॉर्मल गुड्स की डिमांड क्या हो जाएगी, घट जाएगी, और यहाँ पे इनकम घटती है तो आपके इंफीरियर गुड्स की डिमांड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आ गया? चलिए फिर <clears throat> इसी के साथ नहीं एक डायग्राम बना ही देते हैं, नहीं तो आप लोग भी कंफ्यूज हो जाओगे, एक बना ही देते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले किसका बनाते हैं, नॉर्मल और इंफीरियर एक साथ बन-, चलिए ये हो गया आपका नॉर्मल गुड्स का बनाते हैं पहले। अच्छा, इन सब में आपका जो प्राइस रहेगा वो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। प्राइस क्या रहेगा आपका, कांस्टेंट रहेगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा प्राइस कांस्टेंट। अगर हमारी इनकम बढ़ी तो हमने डिमांड भी क्या करना है, ज़्यादा करना है। पहले हमारी डिमांड आपकी ये थी मान लीजिए, ठीक है, इनकम बढ़ी तो डिमांड भी हमारी ऑटोमेटिक क्या हो गई, बढ़ गई, है ना।
अब हम कहाँ पहुँच गए? डी वन डी वन पे पहुँच गए। और मान लीजिए अगर हमारी इनकम घट गई तो हमारी डिमांड भी ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी? घट जाएगी। तो अब हम कहाँ पे पहुँच गए? डी टू डी टू पे पहुँच गए। ठीक है, तो डी वन क्या इंडिकेट कर रहा है sir? Income increase, normal goods demand increase. ठीक है, और डी टू क्या बता रहा है आपको? इनकम डिक्रीज, इनकम क्या हो गया? Decrease, normal goods demand decrease. Point clear? कोई समस्या? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब लास्ट देख लेते हैं किसका, ग्रिफिन वाले को देख लेते हैं। हो गया सबका? बना लीजिए, बना लीजिए। तो ग्रिफिन गुड्स में भी यही रहेगा, बस ये होगा कि आपका प्राइस क्या रहेगा, सेम है। यहीं पे बना दें, यहीं पे बना दे रहे हैं, लेकिन आप लोग अलग से बनाइएगा, हम यहीं पे बना दे रहे हैं। प्राइस क्या है हमारी? कांस्टेंट है। प्राइस क्या है? ये ग्रिफिन गुड्स का है। प्राइस हमारी क्या है? कांस्टेंट है। इनकम बढ़ी, इनकम क्या हो गई बेटा? बढ़ गई। अरे सॉरी, इन्फीरियर है, ग्रिफिन बोल रहा हूँ मैं, इन्फीरियर है। तो अगर इनकम बढ़ी, पहले देखो, पहले हम डिमांड करते थे ये, ठीक है, डी। अब हमारी इनकम बढ़ी तो हम इंफीरियर गुड्स को क्या करेंगे, ज़्यादा करेंगे या कम ऑर्डर करेंगे? डिक्रीज करेंगे ना। यानी हम पहले स्टेज में कहाँ पहुँच जाएंगे, लेफ्ट या राइट? लेफ्ट में पहुँच जाएंगे, डी वन डी वन, ठीक है। और इनकम घटी तो इंफीरियर गुड्स क्या करेंगे अब हम लोग, इंक्रीज कर देंगे, यानी कहाँ पे, डी टू डी टू, ठीक है। तो ये डी टू क्या एक्सप्लेन कर रहा है, इनकम क्या हो गई सर, घट गई, तो इंफीरियर गुड्स क्या हो गए, बढ़ गए। और ये क्या एक्सप्लेन कर रहा है सर, इनकम क्या हो गई, बढ़ गई, तो इंफीरियर गुड्स क्या हो गए, घट गए। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक, चलिए तो फाइनली वो घड़ी आ गई है इसका आप लोग इंतज़ार कर रहे थे, और वो क्या है आपकी, थैंक यू वाली, ठीक है। तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर यहीं पे क्या होता है, समाप्त होता है। कैसी लगी क्लास इसके बारे में ज़रूर आप अपना फीडबैक दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, ठीक है। मिलेंगे किसी अगले क्लास में, अगले लेक्चर में, तब तक के लिए आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। जय महादेव।